Hello everyone, welcome to my channel online GS by Diwakar. तो यहाँ पे देखिए हम लोग क्लास इलेवेंथ का ज्योग्राफी जो NCERT है उसको यहाँ पे कंप्लीट करेंगे और ये MCQ बेस्ड है जिसमें हम लोग 50 से 60 प्रश्नों को सेलेक्ट करें हैं और इन 50 प्रश्नों से क्या है आपका पूरा NCERT कवर हो जाएगी जो इलेवेंथ क्लास की है। ठीक है, तो इसको आप लास्ट तक देखिएगा। इसके अलावा यदि आप EMRS या बिहार या किसी भी स्टेट का PGT या सिविल सर्विसेज का GS लेवल का कोई पेपर देने जा रहे हैं तो आपके लिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है पूरा वीडियो। और इसमें देखिए प्रश्नों का जो स्तर है बहुत ही अच्छा रखा गया है और एक एक प्रश्न में कम से कम चार से पांच विकल्पों को शामिल करा गया है। इससे क्या है कि आप किसी भी टॉपिक को गहराई से क्लियर करके एक एक टॉपिक को कंप्लीट करते हुए आगे बढ़ते चलेंगे। ठीक है, तो उसी लिए यहाँ पे करा गया है ये, क्योंकि आपका लास्ट टाइम में सबसे ज़्यादा ज़रूरी रिवाइज का होता है। अभी देखिए कल आप लोगों का बिहार का पेपर होगा और इसके बाद EMRS का पेपर होगा, तो इसको आप ज़रूर देख लीजिएगा। यदि आप हमारे ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं तो प्ले स्टोर से जाके इसको डाउनलोड कर लीजिए। ठीक है, इसके अलावा स्टडी PYQ पे भी आपको प्रीवियस ईयर के मैराथन वीडियो मिल जाएंगे आठ से नौ घंटे में पूरा, कम से कम 500 से 700 ज्योग्राफी के क्वेश्चन TGT PGT के यहाँ पे आपको कंप्लीट डिटेल सॉल्व के साथ मिल जाएंगे, उसको यहाँ पे देख लीजिएगा। ठीक है, NCERT क्लास इलेवन की हम लोग बात करें तो पहला जो प्रश्न यहाँ पे आपका मेंशन करा गया है उसको देखिए। पहला है कि आधुनिक समय में ब्रह्मांड की उत्पत्ति संबंधी सर्वमान्य जो सिद्धांत है वो कौन सा सिद्धांत है। सर्वमान्य का मतलब क्या हुआ, सबसे ज्यादा जो प्रचलित सिद्धांत है वो आपका कौन सा है। ठीक है, तो इसमें जो आपका पहला दिया गया है कि आधुनिक समय में ब्रह्मांड की उत्पत्ति संबंधी सर्वमान्य सिद्धांत बिग बैंग थ्योरी है, तो ये तो सही है, क्योंकि अभी जो ब्रह्मांड की उत्पत्ति से संबंधित सिद्धांत है वो बिग बैंग थ्योरी है, जिसे विस्तारित ब्रह्मांड परिकल्पना भी कहा जाता है। तो पहला तो आपका राइट हो जाएगा। दूसरा देखिए, सिद्धांत के अंतर्गत आरंभ में वे सभी पदार्थ क्या थे जिनसे ब्रह्मांड बना है, एकांकी परमाणु के रूप में एक ही स्थान पर स्थित नहीं थे, जबकि ये क्या थे, एक ही स्थान पे स्थित थे। जो नहीं बोला है ये रॉन्ग हो जाएगा इस वजह से। ठीक है, क्यों, जो एकाकी परमाणु होते हैं ये एक ही स्थान पर स्थित थे और इसका आयतन जो अत्यधिक सूक्ष्म और तापमान व घनत्व जो है अनंत था। तो यहाँ पे ये आपका स्टेटमेंट राइट है। ये वाला रॉन्ग है कि एकाकी परमाणु के रूप में एक ही स्थान पर स्थित नहीं की जगह केवल ये हट जाता तब आपका ये भी राइट हो जाता। तो बी आपका क्या है, रॉन्ग हो गया। तीसरा देखिए दिया है कि तत्पश्चात फिर क्या होता है कि बिग बैंग प्रक्रिया में इस जो जो एकाकी परमाणु के ऊपर बात करी गई है, तो एकाकी परमाणु जो अति छोटे गोलक के रूप में विस्फोट हुआ और इससे क्या होता है कि इसका बृहत विस्तार हुआ। ठीक है, तो ये ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आ जाइए, यहाँ पे दिया है डी ऑप्शन कि बिग बैंग घटना बारह दशमलव सात अरब यानी 12.7 billion year one billion year before आपका ये, ठीक है, billion years before the present there was particularly rapid expansion within the fraction of a second after the bang, thereafter the expansion has slow down. यहाँ पे कह रहा है कि जो बिग बैंग थ्योरी थी ये आपका 12.7 अरब वर्ष पूर्व हुई थी, तो ये आपका 12.7 नहीं बल्कि 13.7 है, ठीक है। विस्फोट के बाद एक सेकंड के अल्पांश के अंतर्गत ही विस्तार हुआ, फिर विस्तार की गति क्या हो गई, धीमी पड़ गई। तो ऐसा नहीं है, ये विस्तार तो हुआ लेकिन आज भी ये ब्रह्मांड में क्या है, एक्सपेंशन उसका हो रहा है, ठीक है। तो ब्रह्मांड में विस्तार का क्या मतलब हुआ, तो ब्रह्मांड के विस्तार का मतलब ये होता है कि जो आकाश गंगा है इनके बीच के जो डिस्टेंस वो क्या हो, बढ़ जाना, ठीक है। तो आकाश गंगाओं के बीच के जो डिस्टेंस है वो जब एक्सपेंड करता है तो हम लोग क्या कहते हैं, हम लोग यही कहते हैं कि इसका मतलब कि ये विस्तार हो गया है, ठीक। नेक्स्ट आ जाइए, तो ए और सी आपके अभी राइट हो गए, डी आपका रॉन्ग हुआ, क्यों रॉन्ग हुआ ये हमने बताया। ये देख लीजिए, बिग बैंग होने की जो आरंभिक तीन मिनट के अंतर्गत ही पहले परमाणु का निर्माण हुआ। फिर क्या होता है, बिग बैंग से तीन लाख वर्षों के दौरान तापमान जो है पैंतालीस सौ केल्विन तक गिर गया और परमाणुवीय पदार्थ का निर्माण हुआ। तो ये भी आपका राइट है। तो ए और सी और ई आपके राइट है, तो विकल्प आपका कौन सा हो जाएगा, थर्ड वाला यहाँ पे आपका राइट हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट आ जाइए, और यहाँ पे देखिए आप हमारे किसी बैचेस से जुड़ना चाहते हैं तो इस नंबर पर व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। चलिए दो नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे दिया गया है कि वायुमंडल के विकास की पहली अवस्था में आदिकालीन वायुमंडलीय गैसों का क्या हुआ, ह्रास हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे कह रहा है कि वायुमंडल के विकास की जो पहली अवस्था थी, first stage of development of atmosphere is marked by the loss of primordial atmosphere, यानी आदिकालिक वायुमंडलीय गैसों का क्या हुआ, ह्रास हुआ। तो ये तो राइट है। दूसरी अवस्था में क्या हुआ, वायुमंडल की फर्स्ट फेज थी ये। दूसरे फेज में क्या हुआ कि पृथ्वी के भीतर से जो निकली भाप और जलवाष्प ने वायुमंडल के विकास में सहयोग किया और अंत में वायुमंडल की संरचना को जैवमंडल यानी बायोस्फीयर के प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया ने क्या किया, संशोधित करा। तो ये भी आपका राइट है। तीसरे स्टेज में तीसरा पॉइंट देखिए क्या मेंशन करा है, इसको समझिए कि कह रहा है कि प्रारंभिक वायुमंडल जिसमें क्या हुआ कि हाइड्रोजन और हीलियम की अधिकता थी। फिर यहाँ पे क्या हुआ कि सोलर विंड्स बही यानी सौर पवनों के कारण पृथ्वी से दूर हुआ ये, ऐसा केवल पृथ्वी पर ही हुआ, अन्य पार्थिव ग्रहों पर ऐसा नहीं हुआ।
ठीक है, अन्य पार्थिव ग्रहों पे ऐसा नहीं हुआ, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये रॉन्ग हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जो प्रारंभिक वायुमंडल था जिसमें हाइड्रोजन और हीलियम ज़्यादा थे, ठीक है, उसमें क्या हुआ कि सौर पवन के कारण जो है पृथ्वी से ये दूर हुआ। ऐसा केवल पृथ्वी पर नहीं बल्कि सभी पार्थिव ग्रहों पर हुआ था। तो ये कह रहा है कि ऐसा केवल पृथ्वी पर ही हुआ, ऐसा नहीं है, बल्कि अन्य सभी जो टेरेस्ट्रियल यानी पार्थिव प्लैनेट्स हैं उन सभी पे ये स्थिति देखने को मिली थी। ठीक है, इसलिए थर्ड वाला जो ऑप्शन है ये क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। चलिए फोर्थ में आ जाइए। पृथ्वी के ठंडा होने और विभेदन के दौरान यानी during the cooling of the earth gaseous and water vapour, अंदरूनी भाग से बहुत सी गैसें यानी gaseous and water vapour were released from the interior solid earth. तो इसी से क्या हुआ, आज का वायुमंडल का उद्भव हुआ। तो ये भी आपका करेक्ट है, क्योंकि जब पृथ्वी का निर्माण हो रहा था उस समय क्या हुआ, गैस का ये गोला था, जैसे जैसे यहाँ पे कूलिंग हुआ, ठंडी हुई पृथ्वी, तो इसके अंदरूनी भाग से जो गैसें या जलवाष्प वो बाहर निकल गए। ठीक है, और इसकी वजह से, गैसों की वजह से क्या हुआ, वायुमंडल का निर्माण हुआ। और आज भी आप देखते हैं कि जो ज्वालामुखी के रूप में धरातल के नीचे से धरातल की गर्मी बाहर आती है, जिसे हम लोग मैग्मा लावा के रूप में जानते हैं। ठीक है, तो फोर्थ वाला आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट आ जाइए फिफ्थ में, दिया कि आरंभ में वायुमंडल में अभी तक आपने क्या क्या देखा राइट है, आपने देखा फर्स्ट राइट था, सेकंड राइट था, थर्ड रॉन्ग था। क्यों? क्योंकि वहां पे दिया कि जो पृथ्वी पर ही केवल होता है, अन्य ग्रहों पे नहीं होता है। ठीक है, तो इसलिए वो रॉन्ग था। फोर्थ आपका राइट हो गया, फिफ्थ पे आए हैं। आरंभ में वायुमंडल में जलवाष्प, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और अमोनिया कम मात्रा में थे और स्वतंत्र ऑक्सीजन यानी सी ओ टू जो है ये अधिक मात्रा में थी। वह प्रक्रिया जिससे पृथ्वी के भीतर से गैसें धरती पर आई उसे हम लोग क्या बोले, गैस उत्सर्जन बोले। ठीक है, तो यहाँ पे जो दिया गया है तो इसमें रॉन्ग क्या है, तो इसमें देखिए गलत क्या है कि जो शुरुआत था उसमें ऑक्सीजन की मात्रा कम थी, जबकि अन्य गैसें जैसे आपका अमोनिया हो गया, मीथेन हो गया, सी ओ टू हो गया, नाइट्रोजन, जलवाष्प, ये सभी क्या थे, अधिक मात्रा में थे। ये अधिक यहाँ पे होता तब राइट होता, यहाँ पे आपका कम है इसलिए ये आपका क्या हो गया, रॉन्ग हो जाएगा स्टेटमेंट नंबर फाइव। ठीक, चलिए सिक्स देखिए, लंबे समय तक जीवन केवल महासागरों तक सीमित रहा है। प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया द्वारा ऑक्सीजन में बढ़ोतरी महासागरों की देन है। ठीक है, इसी को कार्बन सिंक के रूप में भी जाना जाता है कि ये क्या करते हैं कि जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा ये अपना जो है सी ओ टू को एब्जॉर्ब करते हैं और वहाँ से ऑक्सीजन जो है छोड़ते हैं। तो वही चीज़ें यहाँ पे बात करी गई कि छठा भी आपका राइट है, तो सी ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट देखिए पृथ्वी के भूगर्भिक जानकारी के बारे में, यानी इंटीरियर ऑफ द अर्थ के बारे में है। तो यहाँ पे कह रहा है कि देखिए दो तरह से इंटीरियर ऑफ द अर्थ के बारे में हम लोगों ने देखा कि इनके प्रत्यक्ष सोर्स और अप्रत्यक्ष स्रोत, ठीक है, यानी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। तो दिया है कि प्रत्यक्ष स्रोत के अंतर्गत पृथ्वी की सबसे आसानी से उपलब्ध ठोस पदार्थ धरातली चट्टानें हैं अथवा वे चट्टानें हैं जो हम खनन क्षेत्रों से प्राप्त करते हैं। दक्षिण अफ्रीका की सोने की खानें तीन से लेकर चार किलोमीटर गहरी हैं और इसे अधिक गहराई में जा पाना असंभव है क्योंकि वहाँ का टेम्परेचर क्या होता है, अधिक हो जाता है। ये आप जानते हैं कि जैसे जैसे हम लोग क्या करेंगे, नीचे की ओर जाते हैं, टेम्परेचर जो है आपका बढ़ता जाता है। थर्टी टू मीटर पे आपका एक डिग्री का बढ़ोतरी यहाँ पे हो जाती है, ठीक है। तो इसीलिए आप मान लीजिए तीन से चार किलोमीटर नीचे आप जाएंगे तो बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हो जाएगा। तो इसीलिए यहाँ पे लास्ट में जाने पे जो धरातल की चट्टानें हैं वो आपका किस स्टेज में है, लिक्विड फेज में है, ठीक है। तो यहाँ पे वही कह रहा है कि अधिक गहराई में जा पाना असंभव क्योंकि वहाँ का तापमान अधिक होता है और डायरेक्ट स्रोत में आपका क्या आ जाएगा, जो चट्टानें हमको उपलब्ध होती हैं वह ज्वालामुखी के माध्यम से पिघली चट्टानें या ठोस धरातली चट्टानें हैं, ये पृथ्वी के यानी इंटीरियर ऑफ the earth यानी पृथ्वी के आंतरिक संरचना के बारे में जानने का डायरेक्ट स्रोत तो है ही भाई। आप जिसको डायरेक्ट देख पा रहे हैं वही तो आपका डायरेक्ट हो गया। तो पहला तो आपका राइट हो जाएगा। दूसरा देखिए, दूसरा दिया है, दूसरा ऑप्शन यहाँ पे आ जाइए कि संसार भर के वैज्ञानिक दो मुख्य परियोजना पर काम कर रहे हैं। ये गहरे समुद्र में प्रबंधन परियोजना और समन्वित महासागरीय प्रवेदन परियोजना। आज तक सबसे गहरा प्रवेदन यानी कि जो गहराई में डिग करी गई है वो प्रशांत महासागर में कोला क्षेत्र में 12 किलोमीटर की गहराई तक करा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका मेंशन करा है कि प्रशांत महासागर में कोला कहाँ पे है, ये आपका कोला जो है आर्कटिक महासागर का एरिया आता है, तो वहाँ पे लगभग 12 किलोमीटर तक की गहराई, तो सबसे ज़्यादा जो गहराई में खुदाई हुई है आपका कोला में हुई। देखिए ये आपके क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसको क्या करा गया है, इसमें आपका स्टेटमेंट में बना दिया गया है। तो यहाँ पे आपका ये रंग हो जाएगा दूसरा, क्योंकि ये आपका प्रशांत का नहीं बल्कि किसका एरिया है, आर्कटिक महासागर का है। तीसरा देखिए, ज्वालामुखी उद्गार प्रत्यक्ष जानकारी का एक अन्य स्रोत है। यद्यपि इस बात का निश्चय कर पाना आसान होता है कि यह मैग्मा कितनी गहराई से निकला है, ठीक है। कह रहा है कि जो ज्वालामुखी उद्गार है यानी वोल्केनिक इरप्शन है, तो ये कह रहा है कि another source of obtaining direct formation, it is easy to ascertain the depth of the source of the magma यानी सच ऑफ मैग्मा। यानी कि यहाँ से क्या हुआ कि जो ज्वालामुखी उद्गार है इसकी प्रत्यक्ष जानकारी के स्रोत है, ये हम लोग जानते हैं, और इसमें निश्चय कर पाना कठिन होता है कि वह मैग्मा कितनी गहराई से निकला है। और यहीं पे इन्होंने क्या कह रहा है, आसान होता है। अब जैसे ज्वालामुखी का उद्गार होता है तो आप कैसे ये पता कर लेंगे कि ये एग्जैक्ट इतनी ही गहराई से ये निकला है ऊपर। बस हम लोग ये पता करते हैं कि जो चट्टानों की बनावट है, चाहे आप बैसाल्टिक रॉक की बात करें तो ये अनुमान लगाया जा सकता है कि हाँ इतना गहराई तक, लेकिन एग्जैक्ट नहीं। तो निश्चय कर पाना आसान नहीं बल्कि क्या होता है, कठिन होता है। ठीक है, तो ये रॉन्ग हो गया थर्ड वाला। फोर्थ देखिए दिया है कि अप्रत्यक्ष स्रोत के अंतर्गत पृथ्वी के आंतरिक भाग की भौतिक स्थिति, जिसमें घनत्व है, दबाव है, तापमान है, उल्कापिंड का अध्ययन, भूकंप विज्ञान, गुरुत्वाकर्षण, चुंबकीय क्षेत्र संबंधी प्रक्रियाएं क्या होती हैं, ये शामिल हैं। ठीक है, तो इसमें दिया है कि the value of the value of sorry ये gravitation force is greater near poles, ये आपका फिफ्थ हो गया ना। चलिए फोर्थ तो आपका राइट हो जाएगा क्योंकि ये अप्रत्यक्ष स्रोत के अंतर्गत तो आएगा ही। ठीक है, अप्रत्यक्ष स्रोत के अंतर्गत ये सब चीजें आपकी आएंगी, तो इसलिए आपका ये फोर्थ जो है राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आ जाइए फिफ्थ में, पृथ्वी के केंद्र से दूरी के कारण, पृथ्वी के केंद्र से दूरी के कारण गुरुत्वाकर्षण बल कह रहा है कि ध्रुवों पर अधिक होता है और भूमध्य रेखा पर कम होता है। गुरुत्व का मान पदार्थ के द्रव्यमान के अनुसार क्या होता है, बदलता रहता है। ये आपका राइट है क्योंकि पृथ्वी के ध्रुवों पर जो आपका ग्रेविटेशन फोर्स होता है वो क्या होता है, अधिक होता है और भूमध्य रेखा पर कम होता है। ठीक है, तो ये आपका राइट है। सिक्स नंबर देखिए दिया है कि गुरुत्वाकर्षण का मान स्थानों में भिन्न होता है, ऐसे अंतर को गुरुत्वाकर्षण विसंगति के नाम से जानते हैं। गुरुत्वाकर्षण विसंगति हमें पृथ्वी की पपड़ी में सामग्री के द्रव्यमान के वितरण के बारे में जानकारी देती है। ठीक है, तो ये भी आपका राइट है। जो गुरुत्वाकर्षण विसंगति है इससे हम लोग पता करते हैं कि जो मटेरियल है यानी इंटीरियर ऑफ the earth है वो किससे बना है, क्योंकि इस पदार्थ के द्रव्यमान के अनुसार ही जो ग्रेविटी है वो क्या होती है, बदलती रहती है। स्टेटमेंट ऊपर वाला देखिए, पदार्थ के द्रव्यमान के अनुसार गुरुत्व का मान बदलता है। तो इससे क्या होगा कि जहाँ पे जैसे ग्रेविटेशन फोर्स ज़्यादा होगा, जहाँ पे कम होगा, तो उसके अनुसार हम लोग जो पदार्थ में किस प्रकार के तत्व या वो किस तरह का मैटर है उसको हम लोग क्लियर करेंगे। ठीक है, तो ये वन फोर फाइव और सिक्स ये सही है, लेकिन टू और थ्री ये आपके क्या थे, रॉन्ग थे।
चलिए नेक्स्ट आ जाइए यहाँ पे भूकंप से संबंधित। अब देखिए इंटीरियर ऑफ the earth में आपने पूरा डायरेक्ट इनडायरेक्ट सारा कुछ एक ही क्वेश्चन में क्लियर कर लिया, उससे ज़्यादा आपको एग्जाम में पूछेगा नहीं। ठीक, चार नंबर देखिए दिया है कि साधारण भाषा में भूकंप का अर्थ होता है पृथ्वी का कंपन। यह एक क्या है, प्राकृतिक घटना है, ऊर्जा के निकलने के कारण तरंगें उत्पन्न होती हैं जो सभी दिशाओं में फैलकर भूकंप लाती हैं। तो ये आपका रही है, सही है। ये भूकंप की डायरेक्ट परिभाषा दी है कि भाई कंपन होगा तो भूकंप हम कहेंगे। नेचुरल एक तरह से आपका नेचुरल होती, प्राकृतिक होती है, हालांकि कृत्रिम भी होती है, लेकिन कृत्रिम को यहाँ पे मेंशन नहीं करा गया है। तो एक तरह से ये आपका प्राकृतिक घटनाओं में आती हैं। ठीक है, इसमें तरंगे होती हैं जिसमें आपका एस, पी और एल वेव हम लोग बात करते हैं। एस, पी और एल, यही तीन तरंगों की वजह से सारा कुछ, सारी घटनाएं घटित होती हैं। दूसरा देखिए, वह स्थान जहाँ से ऊर्जा निकलती है भूकंप का अवकेंद्र या फोकस कहा जाता है, तो राइट है। और भूतल पर वह बिंदु जो उद्गम केंद्र के सबसे समीप रहेगा उसे हम लोग क्या बोलेंगे? जैसे आपका फोकस है, इसका सबसे समीप बिंदु क्या है, वो आपका अधिकेंद्र हो जाता है। तो इसीलिए जनरली हम लोग देखते हैं कि फोकस के जस्ट ऊपर जो अधिकेंद्र होता है, कारण क्या है, इधर की डिस्टेंस क्या होगी, ज़्यादा होगी, इधर की डिस्टेंस ज़्यादा होगी, तो जो सीधी डिस्टेंस होगी यही होगी। तो सबसे पहले जो होगा उद्गम के समीपतम वो आपका अधिकेंद्र होता है। ठीक है, तो ये आपका एपी सेंटर हो गया। तीसरा देखिए, तो दूसरा आपका राइट है ना। तीसरा देख लीजिए, भूकंपीय तरंगे दो प्रकार की होती हैं बेसिकली, पी और एस। पी तरंगे ध्वनि तरंगों के समान होती हैं, जबकि एस तरंगे जो है ठोस, द्रव और गैस तीनों माध्यम में चलती हैं। जो एस तरंगे कह रहा है कि ये तीनों माध्यम में चलती हैं, ये आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे रंग हो जाएगा। तो जो एस तरंगे हैं वो किस माध्यम में चलती हैं, केवल ठोस में चलती हैं। और भूकंपी तरंगे दो नहीं बल्कि तीन होती हैं, एस, पी और एल होती हैं। ठीक है, तो ये आपका रंग हो गया। तीसरा, चौथा देख लीजिए, भूकंपी तरंगों एवं धरातली तरंगों के मध्य अन्योन्य क्रिया के कारण धरातली तरंगे उत्पन्न होती हैं। ये तरंगे ज़्यादा विनाशकारी होती हैं। ठीक है, तो जो एल वेव्स है वो ज़्यादा विनाशकारी होती है, क्योंकि इसे हम लोग लव वेव्स, रेले वेव्स भी कहते हैं। और इसका कंपन जो है ये आपका इस तरह से वर्टिकल होता है, और ये सबसे ज़्यादा विनाशकारी जो होती हैं वो आपका एल वेव्स होती हैं, जो धरातली तरंगे भी इसे कहा जाता है। तो इसमें आपका एक, दो और चार सही है, तो सी ऑप्शन राइट हो जाएंगे। तीसरा वाला नहीं सही है, वो हमने पहले ही आपको बता दिया क्यों नहीं सही है। ठीक, पाँच नंबर देख लीजिए। पाँच नंबर में कह रहा है कि महासागरों में भूपर्पटी की मोटाई महाद्वीपों की तुलना में कम है। तो महासागरों में जो आपके क्रस्ट पाए जाते हैं, जाहिर सी बात है उसकी जो मोटाई है वो क्या होती है, कम होती है। महासागरों के नीचे औसत मोटाई पाँच किलोमीटर, जबकि महाद्वीपों के नीचे तीस किलोमीटर। अगर आपने ये फिगर पूरा देखा होगा तो यहाँ पे इस तरह से जो बने महाद्वीप और महासागर में आपने ये देखा होगा तीस किलोमीटर शुरुआती में होता है और यहाँ पे आपका जो गहराई हो गई समुद्र की, तो यहाँ से इतनी क्रस्ट यहाँ पे होगी, यानी कि जो क्रस्ट है उसकी मोटाई महासागरों के नीचे अपेक्षाकृत जो पर्पटी है, महाद्वीप है, ठीक है, उसकी तुलना में क्या है, कम है महासागरों में, जबकि महाद्वीप पे क्या है, ज़्यादा है। तो वो आपका एग्जाम्पल यहाँ से, तो पहला वाला सही हो जाएगा। दूसरा देखिए, भूपर्पटी भारी चट्टानों से बना और इसका घनत्व तीन ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर, ये आपका राइट है। महासागरों के नीचे पर्पटी की चट्टान जो है कैसी है, महासागरों के नीचे जो क्रस्ट पाया जाता है वो चट्टानों की बनावट कैसी है, ये बैसाल्टिक है। और महासागरों के नीचे इसका घनत्व टू पॉइंट सेवन एट ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर है, तो ये भी आपका राइट है, ठीक है। Crust made up by behaviour rocks having density three gram प्रति सेंटीमीटर क्यूब है, ठीक है। तो ये आपका मेंशन करा गया, तो दो नंबर भी आपका राइट है। तीसरा देखिए दिया है कि मोहो डिसकंटिन्यूटी, ठीक है, मेंटल मोहो असंतता से आरंभ होकर उनतालीस सौ किलोमीटर गहराई पर पाया जाता है। यहाँ पे मेंटल की बात कर रहा है, ठीक है, क्रस्ट मेंटल कोर तीन होता है, तो जो मोहो डिसकंटिन्यूटी है, कह रहा है कि जो मेंटल है आपका ये मोहो डिसकंटिन्यू से चालू होके और उनतीस सौ किलोमीटर की गहराई तक, उनतालीस सौ किलोमीटर की गहराई तक पाया जाता है। तो पहले तो ये रंग हो गया उनतालीस सौ नहीं बल्कि क्या है उनतीस सौ है, ठीक है। तो जो डिसकंटिन्यूटी होती है वो उसको हमने सीरियल से बताया था, कोमा रेगुले, कोमा में आपका क्या हो गया, कैसे कोनराड हो गया, मोह से मोहो, तो कोनराड कहाँ पे होगा आपका, क्रस्ट के बीच में पाया जाएगा। और जो मोहो है ये आपका लोअर क्रस्ट और अपर मेंटल के बीच जो पाई जाएगी डिसकंटिन्यूटी, ये मोहो हो गई, ठीक है। और नीचे आपका जो मेंटल में पाई जाएगी रेपिटी हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद आपका गुटेनबर्ग है, फिर आपका लास्ट में लेहमान है जो आपका कोर के बीच दोनों पाई जाएगी। तो कह रहा है कि भूपर्पटी एवं मेंटल का ऊपरी भाग मिलकर स्तरमंडल कहलाता है, तो ये राइट है। इसकी मोटाई लगभग कितनी होती है, दस से लेके दो सौ मीटर किलोमीटर के आसपास होती है, तो ये भी आपका राइट है। इसमें जो रंग था ये उनतालीस सौ वाला स्टेटमेंट ये का था आपका रंग था।
ठीक है, तो यहाँ पे आपका एक दो सही हो गया, ये आपका रॉन्ग हो जाएगा। फोर्थ देख लीजिए, बाह्य क्रोड ठोस अवस्था में है जबकि आंतरिक क्रोड तरल अवस्था में है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, जो बाह्य क्रोड है ये तरल अवस्था में है और जो आंतरिक क्रोड है ये आपका क्या है, ठोस अवस्था में है, क्योंकि यहाँ पे प्रेशर ज़्यादा है, टेम्परेचर ज़्यादा है, इसकी वजह से वो आपका रिजिड है, यानी कि दृढ़ अवस्था में, यानी तो ये आपका रॉन्ग हो जाएगा। देखिए कुछ नहीं, बस आपने अगर पढ़ा होगा तो ये आप यहाँ से कर ले जाएंगे कि इसका जो स्टेज है वो क्या है। तो यहाँ पे आपका जो हो जाएगा एक और दो सही, तीन और चार यहाँ पे आपके क्या है, गलत है। ठीक, नेक्स्ट आ जाइए। और जो आपका लास्ट में जैसे लेहमैन की हम लोग बात करें या क्रूड की बात करें तो उसकी जो गहराई में घनत्व है उसका लगभग तेरह के आसपास पाया जाता है। ठीक, नेक्स्ट आ जाइए छः नंबर पे। इसमें दिया है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। बैसाल्ट प्रवाह को छोड़कर पृथ्वी पर पाए जाने वाले सभी ज्वालामुखी में शील्ड ज्वालामुखी सबसे विशाल है और हवाई द्वीप के ज्वालामुखी इसके सबसे अच्छे उदाहरण हैं। छह नंबर में देखिए, यहाँ पे आपका ऊपर है ये, ठीक है। तो बैसाल्ट प्रवाह को छोड़कर पृथ्वी पर पाए जाने वाले सभी ज्वालामुखी में शील्ड ज्वालामुखी सबसे बड़ा होता है और ज्वालामुखी के जो हवाई द्वीप के ज्वालामुखी हैं वहाँ पे आपके शील्ड ज्वालामुखी के एग्जाम्पल है, तो राइट है, ये पहला राइट हो गया। दूसरा देखिए जो मिक्स्ड वल्केनिक है यानी कंपोजिट जो वल्केनो है, कह रहा है कि इसमें प्रायः भीषण विस्फोट नहीं होते हैं। ठीक, एवं सर्वाधिक विस्फोट वाले पृथ्वी पाए जाने वाले ज्वालामुखी को ज्वालामुखी कुंड कहा जाता है। ये आपका रॉन्ग हो जाएगा। जो मिक्स्ड यानी कंपोजिट वल्केनिक होते हैं ये भीषण विस्फोट वाले होते हैं, इसमें विस्फोट ज़्यादा होता है क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि जो आपका सिलिका की मात्रा पाई जाती है वो कम पाई जाती है, यानी कि जो लावा होती है ये गाढ़ा इसमें होता है। तो ये आपका जो है दो नंबर क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। जो ज्वालामुखी कुंड है ये ज़्यादातर जो विस्फोटक वाले ज्वालामुखी होते हैं उनके मुख पे ही आपका पाया जाता है। ज़्यादा विस्फोट होगा गहराई ज़्यादा होगी और इसकी वजह से क्या होगा, ये कुंड का रूप धारण करता है। और जब इसमें आपका या इसे काल्डेरा भी हम लोग कहते हैं, जब इसमें जल जो है यानी वर्षा से मान लीजिए जल आ गया तो इसे काल्डेरा झील का भी संज्ञा दी जाती है।
चलिए तीन नंबर देखिए, बैसाल्ट प्रवाह क्षेत्र, ये ज्वालामुखी अत्यधिक तरल लावा उगलते हैं जो बहुत दूर तक क्या होता है कि बह के निकलता है, तो ये आपका राइट है। फोर्थ देखिए, महा मध्य महाद्वीपीय जो कटक है, महासागरीय कटक, ठीक है, मध्य महासागरीय कटक, मिड ओशनिक रिज, ये क्या होते हैं, इनका उद्गार जो है महासागरों में होता है, तो ये तो आपका राइट है स्टेटमेंट। दूसरा देखिए, मध्य महासागरीय कटक एक श्रृंखला है जो सत्तर हजार किलोमीटर से अधिक लंबी है, जो सभी महासागरीय बेसिन में फैली है। इस कटक के मध्यवर्ती भाग में लगातार उद्गार होता रहता है, तो ये आपका राइट है। और ये ना केवल किसी एक कटक की बात कर रहा है, बल्कि इसमें टोटल जितने महासागरों में कटक पाए जाते हैं सबकी जो लंबाई है वो सत्तर हजार किलोमीटर के आसपास ये बोल रहा है, तो ये आपका राइट है। ठीक है, तो यहाँ पे जो ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं उसमें कौन सा राइट हो जाएगा, तो यहाँ पे देखिए दो नंबर तो गलत हो गया, तो एक तीन और चार यहाँ पे राइट हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाते हैं सेवन नंबर पे। यहाँ पे दिया है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और भूकंप की अंतर्वेधी आकृति। आप देखिए यहाँ पे लैंडफॉर्म की बात कर रहा है, ठीक। यदि मैग्मा का बड़ा पिंड जो भूपर्पटी गहराई में ठंडा होकर जम जाए और ये गुंबद के आकार में विकसित हो जाए, ठीक है, ऐसे गुंबद के आकार में हो जाए, तो ग्रेनाइट के, ये ग्रेनाइट के पिंड हैं और इन्हें हम लोग क्या बोलते हैं, जब गुंबद नुमा हो जाएगा ये हमको बैथोलिथ कहा जाता है। ठीक है, ये देखिए आपका भूकंप के अंदर वेदी नहीं बल्कि हम लोग ये कह लें कि ज्वालामुखी की, जो हिंदी में लिखे देखिए इंग्लिश में सही है, टू वोल्केनिक इंट्रक्सिव फॉर्म्स, ये भूकंप के अंतर्वेदी नहीं बल्कि ज्वालामुखी के अंतर्वेदी होंगे, क्योंकि ज्वालामुखी में ही आपका जो जमाव होता है धरातल के नीचे, उसी में आपका ये सिल, डाइक, बैथोलिथ, पैकोलिथ, लैकोलिथ ये सारा है। तो बैथोलिथ क्या हो गया, ये गुंबद आकार जो विकसित हो जाता है, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, लैकोलिथ क्या होता है कि लैकोलिथ में कह रहा है कि ये गुंबदनुमा विशाल अंतर्वेधी चट्टानें होती हैं और इनका तल क्या होता है, समतल होता है और एक पाइप रूप वाहक नली से ये क्या होती हैं, जुड़ी होती हैं। कर्नाटक के पठार में ग्रेनाइट की चट्टानों से बनी ऐसी गुंबदनुमा पहाड़ियां देखने को मिलती हैं, तो इन्हें हम लोग क्या बोलते हैं, लैकोलिथ कहते हैं। तो ये आपका राइट है यहाँ पे। ठीक है, नेक्स्ट आ जाइए। दिया है कि ऊपर उठते लावे का कुछ भाग क्षैतिज दिशा में, यानी ऐसे, ठीक है, ये दिशा में आने वाले कमजोर धरातल में क्या होता है, चला जाता है और यह तस्तरी के आकार में जम जाता है, इसे लैपोलिथ। जब ये आपका इस तरह से आपका क्या होता है, कुछ भाग क्षैतिज दिशा में, सॉरी क्षैतिज दिशा में ये ऐसे जाएगा और क्या होगा, ये तस्तरी के आकार में जम जाता है, तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, लोपोलिथ, लैपोलिथ या लोपोलिथ। यहाँ पे ऊपर देखिए फर्स्ट वाला क्या था, बैथोलिथ था, ये आपका लैकोलिथ था, ये आपका लैपोलिथ या लोपोलिथ कहते हैं। ठीक है, तो थर्ड वाला भी आपका राइट है। फोर्थ देखिए, दिया कि अंतर्वेधी जो आंतरिक चट्ट आग्नेय चट्टान है, इनका क्षैतिज तल में एक चादर के रूप में ठंडा होना सिल या सीट कहलाता है। कम मोटाई वाले जमाव को सिल और घने मोटाई वालों को सीट कहते हैं। ठीक है, तो ये जो क्षैतिज चल में तल में यानी कि धरातल के अंदर जो जमाव होता है, ठीक है, तो क्रमशः इसे हम लोग सिल या सीट कहते हैं। और जो लंबवत होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, उसे डाइक बोलते हैं। तो यहाँ पे क्या है कि जो कम मोटाई वाला जमाव होगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, सीट बोलेंगे। और जो ज़्यादा मोटाई वाला होगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, सिल बोलेंगे। ठीक है, तो ये यहाँ पे क्या करा है, घने मोटाई वालों को सीट करा है, इसको सिल कहते हैं। और कम मोटाई वालों को क्या बोलेंगे, यहाँ पे इसकी जगह सीट होता है, यहाँ पे इसकी जगह सिल होता है, तो ये राइट होता है, इसलिए ये रंग है। पाँच नंबर देख लीजिए, जब लावा का प्रवाह दरारों में धरातल के लगभग समकोण पर होता है, तो यही लंबवत की मैं बात कर रहा हूँ, तो दीवारों के बाद संरचना बनती है और इसे डाइक कहते हैं, ये आपका राइट है। तो इसमें फोर्थ नंबर रंग है, तो देखिए ऑप्शन में कौन सा हो जाएगा, फोर्थ। एक दो तीन और पाँच सही है, चौथा नंबर का रंग है यहाँ पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है महाद्वीपीय विस्थापन से। इसमें दिया है कि निम्न कथनों पर विचार करें। और देखिए महाद्वीपीय विस्थापन के संबंध में कि कह रहा है कि प्रमाण के साक्ष्य में महाद्वीपों में साम्य उदाहरण दक्षिण अमेरिका व अफ्रीका की आमने सामने की जो तटरेखाएं अद्भुत और त्रुटि रहित साम्य दिखाती हैं। ठीक है, तो पहला तो ये आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। एविडेंस के रूप में जो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी है उसमें कह रहे हैं कि जो दक्षिण अमेरिका वाली हैं और अफ्रीका वाली, यदि आप दक्षिण अमेरिका का ये बात करें और इसके अलावा ये आपका अफ्रीका की जो जिक्सा फिट थ्योरी आपने पढ़ा होगा, तो यदि हम लोग इस चीज़ को यहाँ पे फिट करेंगे तो क्या होगा, ये फिट हो जाएगा। तो यही कह रहा है कि जो इनकी तटरेखाएं हैं ये ज़्यादा साम्य एक दूसरे को दिखाती हैं कि भाई ये कभी न कभी एक दूसरे में क्या थे, ये समाहित थे या मिले थे, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, जिक्सा फिट थ्योरी के नाम से जानते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आ जाइए। नेक्स्ट है यहाँ पे आपका सेकंड नंबर की महासागरों के पार चट्टानों की आयु में समानता और दक्षिण अमेरिका व दक्षिण अमेरिका व अफ्रीका की तटरेखा के साथ पाए जाने वाले जो आरंभिक समुद्री निक्षेप हैं उसको कार्बोनिफेरस काल के हैं। यानी कि जो कह रहा है कि यहाँ पे जो निक्षेप पाए गए हैं वो किस टाइम पीरियड के हैं, दक्षिण अमेरिका और अफ्रीका के दोनों कार्बोनिफेरस टाइम पीरियड के ये निक्षेप पाए गए। तो ये कार्बोनिफेरस के नहीं बल्कि कब के हैं, जुरासिक के हैं। आपने पढ़ा होगा तो उसको आप देखे होंगे, ये जुरासिक टाइम पीरियड के हैं, इसलिए आपका यहाँ पे क्या हो जाता है, दो नंबर क्या हो गया, रंग हो गया।
ठीक है, नेक्स्ट आ जाइए तीन नंबर पे देखिए, टिलाइट वे कायांतरित चट्टानें हैं जो हिमानी निक्षेपण से निर्मित है। भारत में पाए जाने वाले गोंडवाना श्रेणी के तलछटों के प्रतिरूप में दक्षिणी गोलार्ध के छह विभिन्न खंडों में मिलते हैं और यह इस सिद्धांत के प्रमाण के रूप में भी है। तो टिलाइट भी ये सिद्धांत के प्रमाण के रूप में है, लेकिन यहाँ पे कह रहा है कि ये कायांतरित चट्टान है, तो भाई कायांतरित नहीं बल्कि क्या है ये, अब तलछट के जमाव से इनका निर्माण हुआ, तो कायांतरित कैसे होंगे, क्या होंगी ये, अवसादी चट्टानें होंगी और हिमानी निक्षेपण से जमा हुआ है, तो ये तो राइट है। तो ये कायांतरित की जगह क्या होगी, अवसादी चट्टानें होंगी, तो यहाँ पे तीन नंबर भी आपका रंग हो गया। चलिए चार नंबर देख लीजिए, प्लेसर निक्षेप, ये घाना तट पर सोने के बड़े निक्षेपों की उपस्थिति व उद्गम चट्टानों की अनुपस्थिति एक आश्चर्यजनक तथ्य है। सोनायुक्त शिराएं ब्राजील में पाई जाती हैं। तो प्लेसर निक्षेप के रूप में जो घाना का तट है यहाँ पे आपका देखा गया, और सोनायुक्त शिराएं जो प्लेसर निक्षेप में पाई जाती हैं, ठीक है, तो ये भी आपका जो बड़े निक्षेपों के रूप में ये भी एक आपका क्या है तथ्य के रूप में बता रहा है कि साक्ष्य के रूप में प्रमाण की जो प्लेसर निक्षेप पाए जाते हैं, ठीक, तो उसमें क्या हुआ, चट्टानों की अनुपस्थिति थी, तो इस आधार पे भी आपका एक साक्ष्य ये हुआ प्लेसर निक्षेप का। तो चौथा नंबर यहाँ पे राइट है। पांचवा नंबर देखिए दिया है कि जीवाश्मों का जो वितरण हुआ जिसमें ग्लासोप्टेरिक्स जीवाश्म का अंटार्कटिका क्षेत्र में पाया जाना भी। अब देखिए अंटार्कटिका में और ग्लासोप्टेरिक्स कहाँ पे आपका नॉर्वे के आसपास भी पाया जाता है। तो यहाँ से क्या हुआ कि इसका मतलब कि जो जो आपका जीवाश्म का वितरण हुआ दोनों जगह, ये कभी न कभी उससे क्या थे, समान थे, तभी ना नॉर्वे और जो अंटार्कटिका है दोनों में समान जीवाश्म मिले। तो इस आधार पे क्या हो जाएगा, ये आपका राइट हो जाएगा। तो एक, चार और पाँच यहाँ पे सही हुए, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आ जाइए नौ नंबर, वेगनर के अनुसार महाद्वीपीय विस्थापन के दो कारण थे। पहला था पोलर या ध्रुवीय यानी पोलर फ्लिंग फोर्स, ठीक है, यहाँ पे मेंशन किया है ना, polar pulling force and tidal tidal force, ठीक। तो ये तो आपका राइट है। ध्रुवीय जो पोलर फ्लिंग फोर्स है पृथ्वी के घूर्णन से संबंधित है, और ज्वारीय जो बल है जो चंद्रमा और सूर्य के आकर्षण से संबंधित है, तो ये राइट है आपका फर्स्ट वाला। दूसरा देखिए संवहन धारा सिद्धांत जो होम्स ने दिया था 1930 में, तो मेंटल में क्या कह रहा है कि मेंटल भाग में संवहन धाराओं के प्रभाव से प्रभाव की संभावना व्यक्त की, और ये धाराएं रेडियो एक्टिव जो तत्व होते हैं इनसे उत्पन्न ताप विभिन्नता से क्या होता है कि मेंटल के जो पार्ट होते हैं उसी में उत्पन्न होती है। और आप जानते हैं कि जो संवहन धाराएं धरातल के नीचे ही आपका विभिन्न प्रकार के जो उत्थान होते हैं तो इसमें कौन सा है, रेडियो एक्टिव मटेरियल है। इसके अलावा उसमें क्या होती है, संबंध धाराएं उत्पन्न होती हैं, और इसकी वजह से क्या हो गई, कि आपका यहाँ पे ऊपर जो है, जो पठार, पर्वत, नदी, मतलब विभिन्न प्रकार की जो स्थलाकृतियाँ बनती हैं उसका यही मेन रीजन है। तो ये संबंध धारा सिद्धांत जो होम्स ने दिया, तो होम्स ने तर्क दिया कि पूरे मेंटल भाग में इस प्रकार की धाराएं विद्यमान हैं, इनका पूरा मेंटल भाग में संचालन होता है। कारण क्या है कि प्रेशर की वजह से टेम्परेचर बढ़ता है और जो पदार्थ यहाँ पे है वो द्रवित अवस्था में होता है, द्रव होगा तो फिर धीरे धीरे गैसियस स्टेज में बदलेगा और वो ऊपर निकलना चाहेगा। तो इसमें देखिए ये भी आपका राइट है। तीसरा देखिए, महासागरीय महासागरीय अधःस्थल का मानचित्रण महासागरों की बनावट और आकार पर विस्तृत शोध यह स्पष्ट करते हैं कि महासागरों का जो अधःस्थल है एक विस्तृत मैदान नहीं है, बल्कि उसमें क्या है, उच्चावच पाया जाता है। ये भी सत्य है भाई, महासागरों में मैदान तो है नहीं, उच्चावच तो है। गुयोट वगैरह आप देखते हैं तो महासागरीय उच्चावच पढ़ा होगा आपने, तो उसी आधार पर ये आप कर लीजिए। इसमें देखिए दिया है कि गलत कूट कौन सा है, तो कोई भी गलत आपको मिला नहीं मिला, तो इसमें डी ऑप्शन हो जाएगा राइट। चलिए नेक्स्ट आ जाइए, दस नंबर वाला जो क्वेश्चन है इसमें कह रहा है कि प्रशांत महासागर के किनारों को सक्रिय ज्वालामुखी के क्षेत्र होने के कारण रिंग ऑफ फायर भी कहा जाता है। ठीक, तो प्रशांत महासागर के किनारों में, क्योंकि यहाँ पे क्या है कि ज्वालामुखी भूकंप का उद्गार सबसे ज़्यादा होता है, जिसे हम लोग रिंग ऑफ फायर यानी आग का गोला या आग का वलय भी कहते हैं। नेक्स्ट आइए, भूकंपी संकेंद्रण का एक प्रमुख क्षेत्र अल्पाइन हिमालय श्रेणियों के और अटलांटिक महासागरीय किनारों के समरूप हैं। ठीक, तो मानचित्रण वाले में कि जो अल्पाइन श्रेणियों में प्रशांत महासागरीय किनारों के रूप में समरूप हैं, तो ये सर्वाधिक है। तो ज्वालामुखी और भूकंप के वितरण का थोड़ा सा यहाँ पे आप जान लीजिए कि ज्वालामुखी और जो भूकंप है उसका वितरण कहाँ पे आपका है। एक आपका तो सबसे ज़्यादा रिंग ऑफ फायर में लगभग सत्तर प्रतिशत से अधिक भूकंप और ज्वालामुखी मिलेंगे आपको। और मध्य महाद्वीपीय भाग भी है, मध्य महाद्वीपीय भाग जो मध्य महाद्वीपीय बेल्ट आपने पढ़ा होगा, जिसमें जो है आपका ये हिमालय के पूर्वी क्षेत्र से, हिमालय के पूर्वी यानी ईस्ट पार्ट से चालू होके आपका और यूरोप तक जाता है। ठीक है, यहाँ से यदि हम फिगर आपको बना दें तो आई थिंक मुझे लगता है कि आप समझ जाएंगे। ये आपका हो गया अफ्रीका, यहाँ से देखिए ये यूरोप हो गया और यहाँ आपका इंडिया हो गया, इधर ये और ये आपका ऑस्ट्रेलिया हो गया। तो जो मध्य महाद्वीपीय मेखला है वो आपका ऐसे होकर गुजरती है। ठीक है, यही वाला। और यही कह रहा है कि यहाँ पे क्या है कि भूकंप भी यहाँ पे आते हैं। तो सबसे ज़्यादा आपका कहाँ पे हो गया, जो आपका रिंग ऑफ फायर है, ठीक, रिंग ऑफ फायर हो गया, यहाँ पे आपका सबसे ज़्यादा इधर और ये वाला पार्ट जो है, ठीक है, यहाँ सबसे ज़्यादा आएंगे। दूसरे नंबर पे आपका मध्य महाद्वीपीय भाग में हो गया। फिर पूर्वी अफ्रीकी जो भ्रंश घाटी है, ठीक है, यहाँ पे भ्रंश घाटी में भी आपका ये देखने को मिलता है। और ये कहाँ से कहाँ तक, जो आपका मलावी झील है, ठीक है, मलावी झील, लाल सागर और मृत सागर, पूर्वी अफ्रीका की जो भ्रंश घाटी है यहाँ पे भी देखने को मिलेगा। लाल सागर और मृत सागर यहाँ पे भी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पे आपका जो दिया गया ऑप्शन है उसके अनुसार जो हो जाएगा, कौन सा सही उत्तर हो जाएगा आपका, यहाँ पे दोनों सही हो जाएंगे, यानी कि सही कूट जो आपका हो जाएगा ए, यानी फर्स्ट वाला, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हिमालय और अटलांटिक महासागरीय किनारों के समरूप हैं अल्पाइन श्रेणियों में, तो ये आपका ए वाला ऑप्शन हो जाएगा। नहीं नहीं, ये अटलांटिक नहीं बल्कि क्या होगा, महासागरीय होगा, जो भी वही तो मैं बता रहा था आपसे, ये प्रशांत महासागरीय होगा, ठीक है, अटलांटिक नहीं बल्कि ये प्रशांत महासागरीय। वही तो अभी फिगर जो हमने बनाया आपको कि यहाँ से मध्य महाद्वीपीय भाग जो है यहाँ से आएगा, हिमालय का पूर्वी किनारा यहाँ से आपका चलेगा, ठीक। तो वही कह रहा है कि जो अल्पाइन पर्वत श्रेणी है इनके और अटलांटिक के किनारों के समरूप है। कह रहा है भूकंपीय संकेंद्रण का एक प्रमुख क्षेत्र, तो अटलांटिक का किनारा नहीं बल्कि ये आपका पैसिफिक का ये ओशन, कौन सा ये है, पैसिफिक ओशन है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका राइट हो जाएगा बी वाला, केवल एक ही फर्स्ट वाला सही है, ये आपका रंग है। यही प्रशांत होता अटलांटिक की जगह तो ये आपका सही हो जाता। ग्यारह नंबर देखिए, चट्टानों के पूरा चुंबकीय अध्ययन और महासागरीय तल के मानचित्रण के रूप में तथ्यों को प्रकट किया, उन तथ्यों के संदर्भ में कौन सा कथन सही है, इस पे आपको विचार करना है। क्वेश्चन नंबर है ग्यारह, ठीक है। मध्य महासागरीय कटकों के साथ साथ ज्वालामुखी उद्गार सामान्य क्रिया राइट है। ये उद्गार इस क्षेत्र में बड़ी मात्रा में लावा क्या करते हैं, बाहर निकालते हैं। चूंकि उद्गार समुद्र में होता है तो लावा क्या होता है, ठंडा होता जाता है और ये कटकों का रूप धारण कर लेता है। दूसरा देखिए महासागरीय, पहला तो राइट हो गया। दूसरा है कि महासागरीय कटक के मध्य दोनों तरफ समान दूरी पर पाई जाने वाली चट्टानों के निर्माण का समय, संरचना, संगठन और चुंबकीय गुण में क्या होती है, समानता नहीं पाई जाती, यहाँ पे दिया है। जबकि क्या होती है समानता, उनके चुंबकीय गुण, संरचना सारे में क्या होता है, दोनों तरफ समान है। देखिए महासागरीय कटकों में दोनों तरफ क्या होते हैं, समान है, तो इनमें चट्टान जो पाए जाएंगे संरचना, संगठन और चुंबकीय गुण भी क्या होती है, समान होगी। यहाँ पे नहीं दिया है तो रंग हो जाएगा।
महासागरीय कटकों के समीप की चट्टानों में सामान्य चुंबकत्व ध्रुवण पाई जाती है और ये चट्टानें नवीनतम हैं। कटक के शीर्ष से दूर चट्टानों की आयु भी क्या होती है, अधिक होती है। तो दूसरा वाला क्या हो गया आपका, रंग हो गया। चलिए नेक्स्ट आ जाइए। तीसरे में दिया गया महासागरीय परपटी यानी कि जो ओशनिक क्रस्ट है, ठीक है, oceanic crust rock are much younger than the continental rock. The age of rock in the oceanic crust is everywhere more than 200 million year old. तो यहाँ पे कह रहा है कि जो महासागरीय परपटी की चट्टानें हैं ये कहीं भी 20 मिलियन ईयर से अधिक पुरानी हैं, ठीक है। तो महासागरीय परपटी की चट्टानें महाद्वीपीय परपटी यानी कि ओशनिक जो क्रस्ट है और कॉन्टिनेंटल जो क्रस्ट है, तो कह रहा है कि ओशनिक वाली कॉन्टिनेंटल की अपेक्षा यानी कॉन्टिनेंटल चट्टानों की अपेक्षा अधिक नई है, नई नहीं बल्कि क्या है, ये पुरानी है, ठीक है। और इसके अलावा महासागरीय जो परपटी की चट्टानें कहीं भी 20 करोड़ वर्ष से अधिक पुरानी हैं। तो ये क्या कह रहा है कि ये पुरानी तो है, मतलब <clears throat> अधिक नई नहीं है, तो ये क्या होगा कि ये 20 करोड़ से अधिक पुरानी नहीं है, ये इसलिए यहाँ पे आपका रंग हो जाएगा। फोर्थ देख लीजिए, गहरी खाइयों में भूकंप के उद्गम अधिक गहराई पर है। जो गहरी खाइयाँ हैं यहाँ पे भूकंप का उद्गम क्या होगा, अधिक गहराई पर होगा, जो इसका फोकस होगा। और जबकि मध्य महासागरीय कटक के क्षेत्र में भूकंप के उद्गम केंद्र क्या होंगे, कम गहराई वाले। भाई महाद्वीपीय कटक है तो इसमें ऊंचाई होगी यहाँ पे, तो जो इसका जो फोकस होगा वो ऊपर होगा। तो जनरली जो सबसे गहरा भूकंप आता है ये लगभग 500, सबसे गहरा जो केंद्र होता है 500 से 700 किलोमीटर के आसपास सबसे गहराई में जो लास्ट मतलब यही होता है उनका, इससे ज़्यादा गहराई में आपको भूकंप नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो ग्यारह का जो राइट आंसर हो जाएगा पहला और चौथा हो जाएगा, दो और तीन आपके रंग है, क्यों है वो ऊपर बताया। चलिए यहाँ पे समुद्री जो या सागरी आधा स्थल विस्तार है उसके बारे में बात करी, सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी के बारे में बात करी गई, हैरी हेस ने जो दिया, ठीक है। हैरी हेस के बारे में थोड़ा सा जान लीजिए। इसमें इन्होंने कहा कि हेस ने तर्क तर्क क्या दिया कि महासागरीय कटकों के शीर्ष पर लगातार ज्वालामुखी उद्गार होगा और इससे क्या होगा, महासागर की जो परपटी है उसमें क्या हुआ, विभेदन हुआ, और जो नया लावा है ये क्या हुआ, दरारों के सहारे जो है भरकर महासागरीय परपटी के दोनों तरफ धकेल दिया गया, यहाँ से ऊपर आया, और इसके वजह से क्या हुआ, जो सी फ्लोर है उसमें स्प्रेडिंग यानी उसमें विस्तार हो गया। तो पहला तो राइट हो गया। भाई समुद्र में लावा का उद्गार होगा तो जो समुद्र की तली है इसमें क्या होगा, विस्तार होगा कि नहीं होगा, होगा। दूसरा देख लीजिए, दूसरा दिया है कि हैरी हेस ने महासागरीय पर्पटी ये क्षेपण, एक क्वेश्चन आपसे है कि जो sea floor spreading theory Harry Hess का कब दिया इन्होंने, ठीक है। हैरी हेस ने महासागरीय पर्पटी के क्षेपण यानी कि सबडक्शन की बात करी कि कहिए कि हेस के अनुसार यदि ज्वालामुखी पर्पटी से नई पर्पटी यानी नया जो वोल्केनिक क्रस्ट है, यहाँ से नए क्रस्ट का जब निर्माण होता है तो दूसरी तरफ महासागरीय गर्तों में इसका विनाश भी होता है। तो हैरी हेस ने यही कहा कि भाई एक तरफ जब निर्माण होगा, ठीक है, तो इसको बैलेंस करने के लिए दूसरी तरफ क्या होगा, विनाश भी तो होगा, क्योंकि जब सी फ्लोर में यहाँ पे स्प्रेडिंग होगी तो यहाँ पे जो प्लेटें हैं इनका भी विस्तार इधर होगा, इनका विस्तार इधर होगा, तो ये कहीं ना कहीं जाके किसी न किसी प्लेट से टकराएंगी। जब टकराएंगी आपस में तो यहाँ पे क्या होगा, इनका क्षेपण होगा। तो यहाँ पे कह रहा है कि जब इसका विस्तार होता है यानी कि नई पर्पटी बनती है तो कहीं ना कहीं ये पर्पटी जो है क्या होता है, उसका विनाश भी होता है। तो यहाँ पे आपका दोनों सही है। चलिए ऑप्शन देख लेते हैं, सी ऑप्शन यहाँ पे आपका राइट हो जाएगा। तेरह नंबर देखिए, प्लेट विवर्तनिकी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। देखिए टाइम थोड़ा सा इसमें ज़्यादा हो रहा होगा आपको, तो इसमें दिया है कि एक विवर्तनिक प्लेट जी जिसे हम लोग लिथोस्फेरिक प्लेट कहते हैं, ठीक है, प्लेट भी कहा जाता है, जो ठोस चट्टानों का विशाल व अनियमित आकार का खंड है जो महाद्वीपीय और महासागरीय स्थल खंडों से बना होता है। ठीक, तो प्लेट विवर्तन की जो प्लेट होती है यानी कोई भी ओशनिक या आपका कॉन्टिनेंटल प्लेट हो गई, तो कह रहा है कि ये लिथोस्फेरिक प्लेट होती है, लिथोस्फीयर से बनी होती है। इसके अलावा इसमें ठोस चट्टानें होती हैं और जो महाद्वीपीय और महासागरीय दोनों से बनी होती है। तो प्लेट विवर्तनिकी में आपका कोई भी प्लेट है, महासागरीय भी हो सकती है, महाद्वीपीय भी हो सकती है। तो पहला तो राइट हो गया। दूसरा देखिए, प्लेट जो है दुर्बलता मंडल यानी एस्थेनोस्फीयर में या थर्मोस्फीयर में एक दृढ़ इकाई के रूप में क्षैतिज अवस्था में क्या होती है, तैरती रहती हैं। ठीक है, यहाँ पे क्या हो गई, नीचे आपका लिक्विड फेज होगा तो ये ऊपर तैरती रहेंगी, तो ये भी राइट है। तीसरा दिया है कि अपसारी सीमा पर यानी कि जो आपका डाइवर्जेंट प्लेट बाउंड्री है, इसका सबसे अच्छा उदाहरण जो है मध्य अटलांटिक कटक है। यहाँ अमेरिकी प्लेटें और यूरेशियाई प्लेटें जो है तथा अफ्रीकी प्लेटें अलग हो रही हैं, तो राइट है ये। देखिए जो मिड अटलांटिक रिज है, यहाँ पे क्या होता है कि चलिए फिगर बना देते हैं। ये आपका क्या है, ये आपका अफ्रीका महाद्वीप हो गया, इधर आपका ये हो गया और हम लोग अटलांटिक रीज बना रहे हैं तो ये आपका रीज हो गया। तो यहाँ पे क्या हुआ, कह रहा है कि जो मध्य अटलांटिक कटक है, यहाँ से ये अमेरिकी प्लेट इधर जाएंगी, ठीक है। इसके अलावा जो ये आपका यूरेशियाई प्लेट यहाँ पे हो गई, ये आपका अफ्रीकी प्लेट हो गई, तो ये दोनों इधर खिसक रही हैं, तो दोनों में क्या हुआ, विस्तार हो रहा है। और इसी वजह से क्या हुआ, यहाँ पे ज्वालामुखी का दरारी उद्गार, ज्वालामुखी का दो तरह से उद्गार होता है, एक आपका सेंट्रल इरप्शन यानी कि केंद्रीय, एक आपका फिशर इरप्शन यानी कि दरारी। तो दरारों से जब उद्गार होगा तो क्या होगा, आपका कटक बनेंगे, और जो सेंट्रल से उद्गार होगा तो उसमें क्या होगा, पर्वत बनेंगे जो आपके सेंटर वाले हैं, यहाँ पे गर्त का भी निर्माण हो सकता है, ठीक है। तो ये आपका राइट हो गया थर्ड वाला भी। फोर्थ देखिए, इसमें देखिए दिया है कि अभिसरण जो सीमा है, जो कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्री है, कि कह रहा है कि जब प्लेट एक प्लेट दूसरे के नीचे धंसती है, जहाँ पे क्या होता है, भूपर्पटी यानी क्रस्ट जो है ये नष्ट होती है, डिस्ट्रॉय होती है, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, उसे हम लोग कन्वर्जेंट बाउंड्री कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या दिया है, convergent boundary where the crust destroy as one plate dividend under another, तो वह क्या हो जाएगी आपकी कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्री हो जाएगी। तो ये आपका राइट है। कन्वर्जेंट का मतलब क्या हुआ, एक दूसरे की तरफ आना। डाइवर्जेंट का मतलब एक दूसरे से दूर जाना। एक दूसरे की तरफ आएंगी तो जो भारी प्लेटें होंगी नीचे जाएंगी, हल्की इसके ऊपर आएगी, और यहाँ पे क्या होगा, नीचे जाएगी तो यहाँ प्रेशर होगा, टेम्परेचर बढ़ेगा, तो ये प्लेटें क्या होंगी, रेडियो एक्टिव मटेरियल इसमें होता है, तो ये संवहन धाराएं यहाँ पे चलेंगी, और ये आपका कहीं ना कहीं इसको जहाँ पे तोड़ के बाहर निकलेगी वो आपका वो ज्वालामुखी का उद्गार होगा, कमजोर चट्टानों को तोड़ के बाहर निकलती हैं। तीसरा, अब देखिए यहाँ पे जो वोल्केनिक के आपके सीमाएं होती हैं, उनकी सीमाएं भी आपने देख लिया कि कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्री यानी प्लेट विवर्तन की जो सीमाएं, डाइवर्जेंट आपने पढ़ लिया, कन्वर्जेंट पढ़ लिया। आप देखिए ट्रांसफॉर्म प्लेट बाउंड्री, यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे ना तो नई का निर्माण होता है और ना ही परपटी का विनाश होता है, बल्कि यहाँ पे क्या होता है, जो प्लेटें हैं एक दूसरे के समानांतर खिसकती हैं, ठीक है। ये इधर जाएगी तो ये ऊपर जाएगी, समानांतर खिसकेंगी तो किस तरह के भ्रंश का निर्माण होता है, ट्रांसफॉर्म फॉल्ट का निर्माण होता है, जिसे हम लोग आपका जो सैन एंड्रियाज भ्रंश है वो आपका रूपांतरण सीमा के तहत बना हुआ है, ठीक है, ये भी राइट है। नेक्स्ट आ जाइए, यहाँ पे दिया है कि प्लेट संचलन के कारणों में संवहन धारा द्वारा जनित बल, तापमान अंतराल, घनत्व अंतराल, गुरुत्वाकर्षण, ये सभी जो है सम्मिलित है, तो ये आपका राइट है। संवहनी धाराएं जब उत्पन्न होती हैं तो इसमें आपका जो टेम्परेचर, प्रेशर, डेंसिटी, ग्रेविटी सारा कुछ इसमें इन्वॉल्व होता है, तो ये आपके सभी इसमें सही है। देखिए ऑप्शन में आपका डी राइट हो जाएगा।
चौदह नंबर देखिए, इसमें क्या मेंशन करा गया है कि पहला दिया पटल विरूपण ज्वालामुखी तथा ज्वालामुखीयता अंतर्जनित भूआकृतिक प्रक्रियाएं हैं। अब देखिए यही वाला स्टेटमेंट आपका असिस्टेंट प्रोफेसर में पूछा है, यूपी वाला जो है, diastrophism and volcanism are endogenic geomorphic process. ठीक है, diastrophism and volcanism are endogenic geomorphic process है ये। तो पहला तो राइट हो जाएगा, ये इंडोजेनिक ही है। ठीक, इंडोजेनिक और एक्सोजेनिक दो चीजें हैं। तो जो अंतर्जाती हैं इनसे क्या होगा, पटल विरूपण या भूकंप ज्वालामुखी आ रहा है तो ये अंतर्जातीय बलों के कारण तो वही आ रहा है। अब बाहर से आप वायु या प्रेशर या फिर आपका टेम्परेचर, इनकी वजह से क्या आपका कुछ इसमें घटित होगा, नहीं होगा, बल्कि वो बाह्य स्थलाकृतियों को प्रभावित करेंगी। अपक्षय क्या है, बृहद क्षरण, अपरदन और निक्षेपण, ये अंतर्जनिक भूआकृतिक प्रक्रियाएं हैं। तो ये आपका क्या है कि जैसे अपक्षय हुआ, weathering, mass wasting, erosion, deposition, endogenic geomorphic process नहीं, बल्कि क्या है ये एक्सोजेनिक है। भाई आंतरिक जो बल है उसे आपका पटल विरूपण या ज्वालामुखी होगा, भूकंप आएगा। अपक्षय, अपरदन, ये सारी क्रियाएं आपका किससे होंगी, बाह्य प्रक्रियाओं में। तो दो नंबर गलत हो जाएगा। तीन देख लीजिए, गुरुत्वाकर्षण एक ऐसा बल है जिसके माध्यम से हम धरातल के संपर्क में रहते हैं और यह बल जो है जो भूतल के सभी पदार्थों के संचलन को भी आरंभ करता है। तो ये आपका राइट है, क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स अगर नहीं होता धरातल में तो ना तो आपका फ्रिक्शन होता, ना हम चल पाते, ना कुछ कर पाते। जहाँ पे आपका ग्रेविटेशन जीरो है वहाँ आप देखिए मनुष्य क्या होता है, उड़ता रहता है हमेशा इधर उधर, ठीक है, जैसे आपका अंतरिक्ष है। तो इसमें आपका जो राइट आंसर हो जाएगा एक और तीन सही है, दो नंबर गलत है, यानी सी ऑप्शन चौदह का हो जाएगा। पंद्रह नंबर आ जाइए, दिया है कि निम्नलिखित में विचार करना अपक्षय को मौसम एवं जलवायु के कार्यों के माध्यम से शैल और यांत्रिक विखंडन एवं रासायनिक वियोजन अपघटन के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। यह क्या है कि स्वस्थानिक प्रक्रिया नहीं है। पंद्रह नंबर में स्वस्थानिक प्रक्रिया नहीं है, ये आपका स्वस्थानिक प्रक्रिया है। पंद्रह नंबर में जो दिया गया है, बृहद संचरण के लिए अपक्षय अनिवार्य नहीं होता है, लेकिन वो इसे क्या करता है कि बढ़ावा दे सकता है। इसमें कह रहा है कि ये जलवायु माध्यम से यंत्रों का विखंडन और रासायनिक वियोजन अपघटन के रूप में परिभाषित करा जा सकता है। यह क्या है कि अपने स्थान पे होती है।
यहाँ पे जो आपका अपक्षय और अपरदन में कह रहा है कि स्वस्थानिक क्रिया नहीं है, तो अपक्षय में क्या होता है? अपक्षय की परिभाषा आप जानते हैं कि इसमें क्या होता है कि जो चट्टानों का विखंडन होगा, जब वो अपने ही स्थान पे स्थिर रहेगा तो वो अपक्षय होगा, जब यहाँ से गतिमान हो जाता है तो क्या होगा, ये अपरदन हो जाएगा। तो यहाँ पे नहीं दिया तो गलत हो जाएगा, क्योंकि ये जिस प्लेस पे विखंडन हुआ वो चट्टानें उसी प्लेस पे पड़ी रहे। दूसरा देखिए, कार्बोनेशन और जलायोजन रासायनिक अपक्षय प्रक्रियाओं के उदाहरण थी, तो राइट है। कार्बोनेशन या जलयोजन जो हाइड्रेशन होता है ये केमिकल वेदरिंग के अंतर्गत आएगा, ठीक है। भौतिक अपक्षय प्रक्रियाओं के उदाहरण में आपका भार विहीन और विस्तारण जो आपका सैलाइन वेदरिंग है, ठीक है, तो ये आएगा। यहाँ पे कह रहा है कि unloading and expansion salt weathering are example of physical weathering processes, तो ये आपका राइट है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए चार नंबर पे, दिया है कि जैविक अपक्षय जीवों की वृद्धि संचलन से उत्पन्न अपक्षय वातावरण और भौतिक परिवर्तन से खनिज और आयन के स्थानांतरण की दिशा में एक योगदान है, ये भी आपका राइट है, क्योंकि जीवों में वृद्धि ज़्यादा होगी, जैविक अपक्षय में क्या होगा कि इसमें जो भौतिक परिवर्तन होता है उसमें एक दिशा में ये आयंस और ये योगदान करते हैं, तो ये आपका राइट है। तो यहाँ पे आपका एक रंग हो जाएगा, तो दो तीन और चार सही होगा। सोलह नंबर देखिए, देखिए प्रश्नों का स्तर ढंग का है, तो अगर आपने इसको डिटेल में पढ़ा होगा तभी आप समझ पाएंगे। तो बस यहाँ पे ये देखते चलिए कौन सा स्टेटमेंट सही है कौन सा नहीं। सोलह नंबर में आ जाइए। बृहद संचलन के अंतर्गत वे सभी संचलन आते हैं जिसमें शैलों का बृहत मलबा गुरुत्वाकर्षण के सीधे प्रभाव के कारण क्या होता है, ढाल के अनुरूप स्थानांतरित होता है। जो मास मूवमेंट है, ठीक है, mass movement transfer to mass of rock debris down the slope under the direction influence of gravity. तो यहाँ पे यही कह रहा है कि जो मास मूवमेंट होगा तो यहाँ पे ग्रेविटी के हिसाब से ये चलेगा। तो पहला तो राइट है। दूसरा जो बृहद संचलन है इसके लिए अपक्षय अनिवार्य है। तो जो आपका मास मूवमेंट होता है उसके लिए अपक्षय अनिवार्य नहीं होता। हाँ, इससे क्या होता है कि बढ़ावा मिल सकता है। तो weathering is a prerequisite for the mass movement, ये आपका प्री रिक्विसाइट नहीं, यानी कि जो अपक्षय के लिए ये अनिवार्य नहीं है, पहले से कंफर्म नहीं है, बल्कि क्या होता है कि ये प्रक्रिया को बढ़ावा देता है, तो ये अनिवार्य नहीं है, ठीक है। तो ये दो नंबर गलत हो जाएगा, केवल एक सही होगा। नेक्स्ट आ जाइए सोलह के बाद सत्रह नंबर पे कि कह रहा है कि मृदा सर्पण, मृदा निर्माण और मृदा जनन सर्वप्रथम अपक्षय पर निर्भर करती है। ये अपक्षयी प्रवाह यानी मेंटल ये अपक्षयी प्रवाह यानी कि मैंटिल, अपक्षयी प्रवाह ही मृदा निर्माण का मूल <clears throat> निवेश होता है। तो यहाँ पे यही कह रहा है कि जो मृदा निर्माण है, मृदा जनन है, सबसे पहले इसमें क्या होता है, अपक्षय होता है, फिर उसका क्या होगा, अपरदन होगा। तो जो अपक्षयी मेंटिल होता है, ठीक है, जो वेदरिंग मेंटिल मेंटिल होता है, इसी के द्वारा या इसी पे आपका क्या होता है, मृदा का निर्माण होता है। तो ये राइट है। जीव एवं पौधों के मृत अवशेष ह्यूमस के एकत्रीकरण में सहायक होते हैं। तो ह्यूमस में क्या होता है कि जो घास पास ये सभी हैं, इनके मृत अवस्था में जब ये हो जाते हैं तो इसको हम लोग ह्यूमस कहते हैं। मृदा निर्माण पांच मूल कारणों द्वारा नियंत्रित होता है। ये कारण कौन से, मूल पदार्थ होना चाहिए, ठीक है, जो पेरेंटिक मटेरियल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, पेरेंटिक मटेरियल, ये पूछा गया। दूसरा क्या, टोपोग्राफी, तीसरा क्लाइमेट है, चौथा बायोलॉजिकल एक्टिविटी वहाँ पे वो चाहिए, इसके अलावा वहाँ टाइम चाहिए। तो मृदा निर्माण के लिए सबसे पहला चीज़ क्या है, पेरेंटिक मटेरियल चाहिए, फिर वहाँ की टोपोग्राफी, क्लाइमेटिक कंडीशन और बायोलॉजिकल एक्टिविटी के साथ साथ जो टाइम है वो भी इन्वॉल्व होता है, यानी समय भी आपको चाहिए प्रॉपर। तो यहाँ पे देखिए आपका एक, दो और तीनों यहाँ पे आपके क्या हो जाएंगे, सत्रह में राइट है। नेक्स्ट आ जाइए अठारह नंबर, ठीक, इसको थोड़ा सा छोटा हमने कर दिया। अब इसको क्वेश्चन आप एक ही में देख लीजिए। अठारह नंबर में क्या दिया है, युवा अवस्था में नदियों की संख्या बहुत कम होती है। ये नदियां उथली वी आकार की घाटी बनाती हैं जहां अनावरित चट्टानें होती हैं और वहां छिपरिकाएं एवं जलप्रपात बन जाते हैं। ये आपका राइट है, क्योंकि जब युवा अवस्था होता है तो उसमें नदियों की संख्या कम होने का तात्पर्य क्या है कि यहाँ से जो बाइफर्गेट करके ढेर सारी नदियां निकलेंगी अवरोध की वजह से, ये आपका नहीं हो पाती हैं। युवा अवस्था की कम होती हैं और वी आकार की घाटी का निर्माण करती, राइट है। चट्टानों पे अनावरित जब प्रवाहित होती है, जहाँ से ऊपर से गिरती हैं, तो यहाँ पे आपका जलप्रपात या छिपरिकाएं बनती हैं। तो पहला राइट हो गया। दूसरा देखिए, प्रौढ़ावस्था में नदियों में जल की मात्रा अधिक होती है और जलप्रपात और छिपरिकाएं यहाँ पे क्या होती है, लुप्त हो जाती हैं, भी राइट है। प्रौढ़ावस्था का मतलब क्या हो गया, कभी नदियों ने जो अपनी एनर्जी थी वो किसको अडाप्ट कर दिया, वी आकार की घाटी बनाने में या जलप्रपात छिपरिका बनाने में इन्होंने अपना जो वेग है इनको दे दिया। अब यहाँ पे क्या हुआ कि जब प्रौढ़ावस्था में आ गई तो भाई आदमी क्या होता है, गंभीर हो जाता है, तो नदियां भी गंभीर हो गई। अब इसमें जो जल की मात्रा ऊपर से तोड़ते फोड़ते हुए आएगा, यहाँ पे जल की मात्रा क्या होगी, बढ़ेगी, क्योंकि यहाँ पे अवसादों का निक्षेपण भी होगा। तो यहाँ पे जो जलप्रपात है, छिपरिकाएं, वो क्या होंगी, लुप्त हो जाएंगी, जो रैपिड्स हैं या वाटरफॉल जो यहाँ पे डिसअपियर हो जाते हैं, ठीक है, जो मेच्योर स्टेज में आने के बाद।
तो ये तो आपका राइट हो गया। दूसरा देख, तीसरा देखिए नेक्स्ट पॉइंट है कि जो ओल्ड स्टेज होगा यानी वृद्धावस्था में जो ढाल होगा मंद हो जाएगा, जाहिर सी बात है भाई, जब एनर्जी नहीं रहेगी, आप काम कम कर पाओगे तो वृद्धावस्था तो आ जाएगी। नदियां स्वतंत्र रूप से विस्तृत बाढ़ के मैदानों में बहती हैं, कब? ओल्ड स्टेज में, तो ये भी राइट है। और इसी समय क्या होता है, नदियों में विसर्प बनेगा, विसर्पों का निर्माण के तटबंध भी बनाएंगे, जो जैसे आपका मान लीजिए मटेरियल यहाँ पे है इसमें, तो यहाँ पे ये छोड़ देंगी, तो ये क्या है, किनारों की तरफ ये बांधों का निर्माण तरह से एक तरह से करती हुई चलेंगी। साथ ही साथ ये गोखुर झील का भी निर्माण यहाँ पे करेंगी, ठीक है। जो परित्यक्त वाला है, मान लीजिए यहाँ पे पहले प्रवाहित हो रही थी, तो यहाँ पे जमा हो गया, तो यहाँ से आपका क्या होगा, गोखुर झील का निर्माण हो जाएगा। तो तीसरा भी आपका सही कह रहा है, गलत कोड का चयन करिए, तो गलत इसमें कोई नहीं है भाई, तो गलत इसमें आपका डी ऑप्शन हो जाएगा, किसमें उपयुक्त में से, यानी नन ऑफ these. उन्नीस नंबर देख लीजिए, दिया है कि विस्तृत बाढ़ के डेल्टा मैदानों में नदियां शायद ही सीधे मार्गों में प्रवाहित होती हैं। उन्नीस नंबर, विस्तृत जो बाढ़ या डेल्टा का मैदान है, इसमें नदियां जो है शायद ही सीधे मार्ग में बहती है। बाढ़ और डेल्टाई मैदानों में लूप जैसा चैनल प्रारूप विकसित होता है, जिन्हें हम लोग विसर्प कहते हैं, तो राइट है। कारण क्या है सीधी नहीं बहने का, तो इसमें चूंकि वेग कम हो जाता है, कोई भी अवरोध यहाँ पे आ गया तो ये अपना दिशा मोड़ देंगे, आगे कोई अवरोध आ गया ये भी दिशा मोड़ देंगी, तो ये स्थिति क्या होगी, विसर्प हो गई, ठीक है। पहला राइट हो गया। दूसरा देखिए, विसर्पों के गहरे छल्लों के आकार में विकसित हो जाने के कारण ये अंदरूनी भागों का जल भागों भाग जो है अपरदन के कारण जब कट जाते हैं तो ये गोखुर झील का निर्माण करते हैं, तो राइट हो गया। देखिए यहाँ पे कह रहा है कि जैसे ये मान लीजिए आपका अवरोध हुआ, विसर्प का निर्माण यहाँ पे हुआ, अब कह रहा है कि अंदरूनी जो भाग है यहाँ पे मान लीजिए कट जाए तो यहाँ से प्रवाहित होने लगे नदी, तो ये क्या हो गई, यहाँ पे जो झील का निर्माण हुआ ये कैसी हो गई, गोखुर झील बन गई, ठीक है, तो ये राइट हो गया। तीसरा देखिए, किसी भी चूना पत्थर या डोलोमाइट की चट्टानों के क्षेत्र में भौम जल द्वारा घुलन प्रक्रिया और उसके अपक्षय प्रक्रिया से बने ऐसे स्थल रूपों को कास्ट स्थलाकृतियों का नाम दिया जाता है। ठीक है, तो कह रहा है कि किसी भी चूना पत्थर या डोलोमाइट चट्टानों के क्षेत्रों में जो भौम जल द्वारा घुलनशील प्रक्रिया है उसकी अपक्षय प्रक्रिया के दौरान, तो यहाँ पे देखिए अपक्षय नहीं या अपरदन नहीं, बल्कि क्या होगा, निक्षेपण के द्वारा कास्ट स्थलाकृतियों का नाम दिया जाता है। तो डोलोमाइट या इन चट्टानों में इनकी घुलन के द्वारा क्या होगा, अपक्षय प्रक्रिया होगी, तो क्या होगा, वहीं पे ये बने रहेंगे, तो अपरदन या निक्षेपण होगा तभी तो ये निर्माण होगा, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा, ये निक्षेपण प्रक्रिया से जो स्थल रूप बनते हैं वो आपकी कास्ट टोपोग्राफी के अंतर्गत जानी जाएगी। तो यहाँ पे आप निक्षेपण या अपरदन कर लीजिएगा, तो इसलिए तीसरा वाला रंग हो जाएगा।
ठीक है, ये आपका जो देखिए ये अपक्षय दिया ना, अपक्षय नहीं बल्कि अपरदन मेंशन करा है, तो ये आपका रंग हो जाएगा, इरोजन इज कॉल्ड टोपोग्राफी। ठीक है, तो हिंदी इंग्लिश में कहीं ना कहीं आप गलत उत्तर का चयन करना है तो तीन नंबर ले लीजिए। बीस नंबर में आ जाइए, यहाँ पे देखिए दिया है कि स्टैलेक्टाइट। चलिए अब आपका जो है लैंडफॉर्म से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया, बीस नंबर है। स्टैलेक्टाइट ये विभिन्न मोटाई के लटकते हुए हिमस्तंभ होते हैं, जो आपका कास्ट टोपोग्राफी में आपने पढ़ा कि ये जैसे आपका टोपोग्राफी हो गई, यहाँ पे लटकते हुए स्तंभ को हम लोग क्या बोलेंगे, स्टैलेक्टाइट हो गया। और जो नीचे से ऊपर फर्श से ऊपर यहाँ पे आएगा इसको हम लोग क्या बोलेंगे, स्टैलेग्माइट बोलेंगे। ठीक है, वही यहाँ पे, तो दोनों सही हो गए। वास्तव में स्टैलेग्माइट कंदराओं की छत से धरातल पर टपकने वाले चूना मिश्रित जल से बनते हैं। ठीक है, इसमें दिया है कि वास्तव में जो स्टैलेग्माइट है कंदराओं की छत से टपक धरातल पर टपकते हुए, तो अब इसका निर्माण कैसे होगा जो स्टैलेक्टाइट है। अब यहाँ से मान लीजिए कि ये कंदरा स्तंभ बन गया, अब इसके अलावा यहाँ पे कोई छिद्र हो गया और इससे क्या है कि जल का यहाँ पे जल ये टपक रहा है जो चूना पत्थर वाला है, तो इसका जमाव नीचे ही होगा ना। <clears throat> जब इसका जमाव नीचे होगा तो ये धीरे धीरे बढ़ता चला जाएगा और इन दोनों को मिलने को क्या बोलते हैं, जो स्तंभ होता है, इसे हम लोग कंदरा स्तंभ कहते हैं। जब स्टैलेक्टाइड और स्टैलेग्माइट आपस में मिल जाते हैं तो इसमें तीनों सही है, सही कूट का चयन करना है तो तीनों सही, यानी कि डी ऑप्शन। नेक्स्ट आ जाइए ट्वेंटी वन, तो इसमें देखिए ट्वेंटी वन में क्या मेंशन करा है। इसमें इन्होंने कहा कि जो ड्रमलिन, अब देखिए हिमानी स्थलाकृतियाँ होगी तो ड्रमलिन जो है हिमनद मृतिका के अंडाकार समतल कटकनुमा स्थल रूप है जिसमें रेत और बजरी के ढेर होते हैं, यानी drumlin are smooth oval shaped भी इस तरह से आपका होता है और निक्षेप से बनता है। तो पहला राइट हो गया। दूसरा देखिए इसमें दिया है कि ड्रमलिन का हिमनद सम्मुख भाग स्टॉस कहलाता है, जो पृष्ठ भागों की अपेक्षा कम तीखा और मंद ढाल लिए होता है। तो ड्रमलिन का हिमनद का जो सम्मुख भाग है ये स्टॉस होता है, तो इसमें जो यानी पृष्ठ भाग है, ठीक है, इनकी अपेक्षा तीखा और तीव्र ढाल लिए ये होता है। तो यहाँ पे कह रहा है जो पृष्ठ भागों की अपेक्षा कम तीखा, तो कम तीखा नहीं बल्कि क्या होगा, ज़्यादा तीव्र ढाल वाला ये होता है। तो ये आपका, तो एक स्टेटमेंट आपका यहाँ से क्या क्लियर हुआ कि ड्रमलिन का हिमनद सम्मुख, हिमानद मान लीजिए हिमानी नदी यहाँ से आ रही है, ये ड्रमलिन आपकी बनी हुई है, इसका जो सामने वाला पार्ट होगा ये स्टॉस कहलाएगा। और कह रहा है कि जो पीछे वाला भाग होगा, ये पीछे वाला कह रहा है कम तीखा है, तो कहाँ भाई तीखा कम है, ये ज़्यादा स्लोप है ना इसमें, मंद ढाल नहीं बल्कि क्या होगा, अधिक ढाल वाला होगा। ठीक, तो ये आपका रंग हो जाएगा, उल्टा दिया है इसमें। तीसरा देखिए, जब रोधिका और स्पिट किसी खाड़ी के मुख पर निर्मित होकर इसके मार्ग को अवरुद्ध कर देते हैं तब क्या होता है, लैगून का निर्माण हो जाता है। ठीक, तो स्प्लिट या रोधिका मान लीजिए यहाँ पे आपका जम गई तो इससे क्या होगा, लैगून झील का निर्माण हो जाएगा। जैसे ये मान लीजिए आपका है, ठीक, तो यहाँ पे कोई अवरोध आ गया तो ये वाला जो पार्ट हो जाएगा झील का निर्माण हो जाएगा। ठीक, तो इसमें आपका एक और तीन राइट है। तो यहाँ पे देखिए जो एक और तीन क्या है, ये राइट है, तो इसी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे, सी ऑप्शन, डी नहीं। ठीक है, बाईस नंबर देखिए, इसमें क्या कह रहा है कि मरुस्थलों में भूदृश्य का विकास, जो लैंडफॉर्म है उनका विकास जो पेडिमेंट का निर्माण और उसका ही विकसित रूप होता है। ठीक, पर्वतों के पाद यानी कि जो फुटहिल एरिया है यहाँ पे ये क्या होते हैं, मलबे रहित होते हैं और मलबे सहित मंद ढाल वाले चट्टानी तल को हम लोग क्या बोलते हैं, पेडिमेंट या बजाडा। जो मरुस्थलों में क्या होता है कि भूदृश्य में जो लैंडफॉर्म बनते हैं ये मुख्य रूप से पेडिमेंट का निर्माण या उसका ही विकसित रूप होते हैं। तो पहला तो राइट हो गया। दूसरा देखिए, जो प्लाया प्लाया मैदान होता है ये क्या होते हैं, साल्ट से भरे होते हैं, जिन्हें कल्लर भूमि या क्षारीय मृदाएं भी कहते हैं। तो playa plain covered by the salt is called as alkali flats, ये राइट हो गया। तीसरा देखिए, तीसरा दिया जो उष्ण और शुष्क मरुस्थल होते हैं, ठीक है, ड्राई एंड हॉट डेजर्ट होते हैं, यहाँ पे बालू टिब्बों का निर्माण होता है, सैंडड्यून्स जिसे हम लोग कहते हैं, सैंडड्यून आपने पढ़ा होगा, ठीक है, इसके कई टाइप्स भी होते हैं, यहाँ से भी पूछे जाते हैं। तो ये कह रहा है कि सैंडड्यून्स का निर्माण होता है। और जो नौ चंद्राकार टिब्बे होते हैं, यानी कि जो आपका क्रिसेंट शेप्ड ड्यून्स होते हैं, जो नौ चंद्राकार टिब्बे होते हैं, जिनकी भुजाएं पवन की दिशा, पवन इधर से आ रही तो इनकी भुजाएं इधर की तरफ निकली होती है, इन्हें हम लोग क्या बोलते हैं, बरखान कहते हैं। ठीक है, तो इन्हें बोला जाता है बरखान। तो ये आपका राइट हो गया। तो इसमें देखिए कह रहा है गलत जोड़ा कौन सा है, तो भाई कोई गलत नहीं है, ठीक है, डी ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट आ जाइए ट्वेंटी थ्री में, तो ट्वेंटी थ्री में यहाँ पे दिया गया कि क्षोभ मंडल का वायुमंडल का सबसे नीचे का जो स्तर है, क्षोभ मंडल जो है ये क्या है, वायुमंडल का सबसे नीचे वाला स्तर होता है और इसकी ऊंचाई लगभग तेईस किलोमीटर है तथा ध्रुव के निकट जो है आठ किलोमीटर और विषुवत वृत्त पर जो है अठारह किलोमीटर है। तो क्वेश्चन नंबर है तेईस, ट्वेंटी थ्री।
तो सबसे नीचे वाला तो है। अब देखिए औसत ऊंचाई की बात कर रहा है तो भैया एक तरफ ये ध्रुव पे अठारह दिया और विषुवत रेखा पे अठारह, ध्रुव पे आठ है, विषुवत रेखा पे अठारह है, तो इसका जो औसत होगा तेईस कैसे होगा, बल्कि तेरह के लगभग हो जाएगा, ठीक है। और समताप मंडल इसके ऊपर ही, तो पहला वाला रंग हो गया। समताप मंडल इसके ऊपर पचास किलोमीटर ऊंचाई तक पाया जाता है, तो राइट है। मध्य मंडल समताप मंडल के ठीक ऊपर है, तो अस्सी किलोमीटर की ऊंचाई तक, ये भी राइट है। आयन मंडल मध्य मंडल के ऊपर अस्सी से लेकर चार सौ, ये भी राइट है। इसमें विद्युत आवेशित कण पाए जाते हैं जिन्हें आयन हम लोग कहते हैं, और इसीलिए इसे हम लोग क्या बोलते हैं, आयन मंडल बोलते हैं। तो ये आप देख लीजिए, मंडल, क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल, ठीक है, क्रम यही है। तो यहाँ पे आपका दो, तीन और चार सही होंगे, तो बी ऑप्शन यहाँ पे आपका राइट होगा, ट्वेंटी थ्री का बी। नेक्स्ट आ जाइए ट्वेंटी फोर, यहाँ पे दिया है कि सौर विकिरण जब वायुमंडल में प्रवेश करता है तो पृथ्वी के धरातल पर होने वाली क्रियाएं कौन सी होंगी? तो सौर विकिरण जब धरातल पे प्रवेश करेगा तो क्या क्रियाएं होंगी, रिफ्लेक्टिंग होगी, ठीक है, रिफ्लेक्शन होगा। ट्वेंटी फोर हम लोग देख रहे हैं। इसके अलावा डिफ्यूजन भी होगा, जो किरण है उसमें प्रसार भी होगा, स्कैटरिंग भी होगी, प्रकीर्णन भी होगा, जो आपका आकाश का रंग नीला हो गया, सूर्य हमेशा लाल दिखाई देता था, ये सब क्या है, स्कैटरिंग प्रकीर्णन की वजह से होता है। और इसमें क्या होगा कि जो आपका सनलाइट है उसका अवशोषण भी होगा, सोलर रेडिएशन है इंसुलेशन का अवशोषण भी होगा। तो इसमें देखिए चारों सही है, ठीक है, स्कैटरिंग भी होगी, रिफ्लेक्सिंग भी, रिफ्लेक्सिंग भी होगी, डिफ्यूजन भी होगा, है ऑब्जर्व ऑब्जर्वेशन भी होगा। पच्चीस नंबर देखिए, पृथ्वी की सतह पर सूर्यातप की भिन्नता को कौन से प्रभावित करने वाले कारण हैं? चलिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट भी है, हर बार यहाँ से आपसे प्रश्न बना दिए जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर है ये आपका ट्वेंटी फाइव। पहला दिया है कि पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना, तो पृथ्वी का जो घूर्णन करना इसकी वजह से भी क्या होगा, सूर्यातप में भिन्नता पाई जाएगी। अलग अलग स्थानों पे जो अलग अलग सामने आएंगे वहाँ पे जो टेम्परेचर होगा वो अलग अलग होगा। तो पहला तो ये हो गया, सूर्य की भिन्नता राइट हो गई। सूर्य की किरणों का नति, अब नति यानी कि किरणों का जो झुकाव है वो भी आपका सूर्यातप को प्रभावित करे। भाई कि इक्वेटर है, इक्वेटर पे जो सनलाइट पड़ेगी ये सीधी पड़ती है तो यहाँ पे ज़्यादा होगा, ध्रुवों पर कम होगा, तो ये भी राइट हो गया। दिन की अवधि, अब दिन बड़ा है तो क्या होगा, सूर्यातप ज़्यादा प्राप्त होगा, और छोटा है तो कम होगा, तो ये भी भिन्नता हो गया प्रभावित करने वाले में। चौथा देखिए वायुमंडल की पारदर्शिता, अब देखिए वायुमंडल में बादल खूब हैं तो क्या होगा कि जो यहाँ से आपका रेडिएशन आएगा कुछ बादलों के द्वारा ज़्यादातर अवशोषित कर लिया जाएगा, कुछ ही यहाँ पे धरातल पे पहुँच पाएगा। तो इसकी वजह से क्या होगा कि यहाँ पे सूर्यातप कम हो गया बादल वाला। जब बादल रहित रहेगा यानी बादल नहीं आपको दिखाई देगा तो फिर क्या होगा, सारा का सारा धरातल को प्राप्त होगा। कुछ मान लीजिए वायु में या वायुमंडल में वायु है उनके द्वारा होता है, लेकिन मैक्सिमम जो क्या होगा आपको धरातल पे प्राप्त होगा, तो जिसे हम लोग उष्मा बजट के नाम से जानते हैं। तो ये भी आपका प्रभावित करा। स्थल का विन्यास, अब देखिए जो जलीय भाग है या स्थलीय भाग है, अब मान लीजिए यहाँ पे क्या है ऊंचा बच्चा आपका ऊंचाई है, ठीक, यानी कि जो आपका कॉन्फ़िगरेशन ऑफ लैंड है, ठीक है, तो इसकी वजह से भी क्या होगा, सूर्यातप प्रभावित होगा। अब मान लीजिए जल का है, स्थल का है, तो जल क्या है लेट गर्म होता है, लेट ठंडा होता है, स्थल क्या हो जल्दी गर्म और जल्दी ठंडा हो गया, ठीक है। इसके अलावा इसका जो बनावट है, इसका जो संरचना है वो भी इसको प्रभावित करेगी। इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट है सन स्पॉट यानी सौर कलंक। तो सौर कलंक क्या करते हैं, ये भी आपके सनलाइट्स को या सन सोलर रेडिएशन को प्रभावित करेंगे। क्यों? क्योंकि सन स्पॉट या जो धब्बे होंगे यहाँ से रेडिएशन अपेक्षाकृत स्थानों में इसमें भिन्नता पाई जाएगी, ठीक है। तो इससे भी क्या होगा कि जो सौर कलंक है ये भी सूर्यातप को प्रभावित करेंगे। तो इसमें देखिए सभी आपके राइट हो जाएंगे। 25 के बाद 26 आ जाइए। किसी भी स्थान पर वायु का तापमान किन कारणों के प्रभावित होता है, 26 नंबर, ठीक है। वायु के तापमान को बोल रहा है, तो वायु का तापमान जो है किन कारणों से प्रभावित होता है, अक्षांश और देशांतर, altitude, distance from the sea यानी समुद्र से दूरी, air mass and oceanic current. तो पहला तो ये देखिए ओशनिक करंट और एयर मास तो आपका करेक्ट होगा, ठीक। जो आपका ये ओशनिक यानी कि एयर मास और ओशनिक करंट ये आपके क्या करेंगे, टेम्परेचर को प्रभावित करते हैं किसी जगह के वायु का। समुद्र से दूरी भी वायु के तापमान को प्रभावित करेगी। कैसे? जो समुद्र के नज़दीक होंगे वायु के तापमान उन पर अलग प्रभाव पड़ेगा। अब देखिए जो आपका अंदर यहाँ पे चल देंगी वायु, यहाँ पे इसका अलग प्रभाव पड़ेगा। इसीलिए आप देखते हैं कि जो मुंबई हो गया, गुजरात, वहाँ पे ठंडी बहुत कम पड़ती है। तो रीजन क्या है, स्थलीय समीर और जलीय समीर का, ठीक है। तो ये समुद्र से दूरी। इसके अलावा जो अल्टीट्यूड है, ऊंचाई, ऊंचा वच्च है, ये भी आपका क्या करता है, किसी स्थान की वायु है उसके टेम्परेचर को प्रभावित करेगा, राइट है। नेक्स्ट देखिए पहला वाला कि अक्षांश और देशांतर। तो अक्षांश तो प्रभावित करेगा किसी भी प्लेस के वायु का जो टेम्परेचर होता है वो लैटिट्यूड के द्वारा प्रभावित होता है, लेकिन लॉन्गिट्यूड इसमें कोई योगदान नहीं करता। अब भाई इक्वेटर पे आपका है तो यहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा तो वायु का तापमान ज़्यादा। अब यहाँ पे आप कहीं पढ़े हैं कि जो आपका लॉन्गिट्यूड यानी देशांतर इसके लिए उत्तरदायी होगा, तो ऐसा नहीं होगा। तो इसमें आपका पहला वाला तो रंग हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे देशांतर नहीं होता, तब सही होता। 2, 3 और 4 सही है, सी ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा, ठीक है। तो 26 में आपका सी हो गया। 27 आ जाइए। 27 में दिया है कि निम्न स्थानों पर विचार करें। पहला क्या दिया है 27 में, सामान्यतः तापमान ऊंचाई के साथ क्या होता है, घटता जाता है। तो जनरली हम लोग जानते हैं कि जो टेम्परेचर है वो ऊंचाई पे बढ़ने पे क्या होगा, कम होता जाता है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, सामान्य ह्रास दर, नॉर्मल लैप्स रेट के नाम से जाना जाता है। कई बार क्या होता है कि स्थिति बदल जाती है और सामान्य ह्रास दर क्या होता है, उल्टा हो जाता है, और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, थर्मल इन्वर्जन के नाम से भी जानते हैं, यानी टेम्परेचर इन्वर्जन के नाम से भी जाना जाएगा। पहला तो राइट हो गया। दूसरा देखिए, सर्दियों के मेघ विहीन लंबी रातें और शांत वायु व्युत्क्रमणता के लिए आदर्श दशाएँ नहीं है। भाई आदर्श दशाएँ हैं तो नहीं दिया है तो रंग हो जाएगा, लेकिन ये ध्यान रखिए मेघ विहीन यानी बादल रहित लंबी रातें सर्दियों में, ठीक है, शांत वायु ये भी व्युत्क्रमणता के लिए उत्तरदायी आदर्श दशा है। ये हमने आपको देखिए जो आपने लास्ट वाला अगर जो वीडियो मैराथन वाला उसको देखा होगा तो यहाँ से आप उसको क्लियर कर ले जाएंगे। ठीक, नेक्स्ट आ जाइए, सर्दियों में सुबह के समय घने कोहरे की रचना तापमान की व्युत्क्रमणता का परिणाम है। तो ये आपका राइट है। जो सर्दियों के सुबह में बहुत ज़्यादा कोहरा होगा, घना होगा कोहरा, ये आपका थर्मल इन्वर्जन का परिणाम होता है। तो दूसरा तो रॉन्ग हो जाएगा, पहला और तीसरा राइट हो जाएगा, सी ऑप्शन। चलिए ट्वेंटी एट देख लीजिए। ट्वेंटी एट यहाँ पे मेंशन करा है कि ऊर्ध्वाधर दाब प्रवणता, ऊर्ध्वाधर दाब प्रवणता क्षैतिज दाब प्रवणता की अपेक्षा अधिक होती है, लेकिन इसके विपरीत दिशा में कार्यरत गुरुत्वाकर्षण बल से संतुलित हो जाती है। अतः ऊर्ध्वाधर जो पवनें होती हैं ये अधिक शक्तिशाली नहीं होती हैं। तो ये आपका राइट है, ठीक है, पहला राइट हो जाएगा। दूसरा देखिए, वायुदाब के क्षैतिज वितरण का अध्ययन समान अंतराल पर खींची गई समदाब रेखाओं द्वारा किया जा सकता है। तो ये भी राइट है, क्योंकि देखिए वायुदाब का जब आप अध्ययन करते हैं, जो वायुदाब रेखाएं हैं इनके आधार पे क्या होता है, समदाब रेखाएं, तो यहाँ से आप पता कर सकते हैं कि यहाँ पे जो रेखाएं चलती हैं समदाब रेखाएं समान स्थानों के जो प्रेशर होते हैं उसको मिलाती हैं। तो जैसे मान लीजिए आपका दिल्ली में जो प्रेशर है, मुंबई में जो प्रेशर, अगर समान यहाँ पे समदाब रेखाएं दिखाई गई हैं तो इसका मतलब ये एक ही प्लेस पे दिखाई गई हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे वायुदाब का जो अंतराल है वो समान है। ठीक, और यहाँ पे मान लीजिए कि यहाँ पे मान लीजिए एक हज़ार तेरह है, यहाँ पे आपका नौ सौ पच्चीस है, तो इसका जो डिस्टेंस इनके बीच की जो अंतराल है उसी को हम लोग इन प्लेसों के अंतराल से भी कर सकते हैं जो यहाँ पे प्रेशर है। तीन नंबर देखिए, निम्न दाब प्रणाली या एक से अधिक समदाब रेखाएं रेखाओं से घिरी होती हैं। निम्न दाब प्रणाली एक या अधिक समदाब रेखाओं से घिरी होती है जिन्हें केंद्र में निम्न वायुदाब होता है, जिसके और उच्च दाब प्रणाली में क्या होता है कि एक से अधिक समदाब रेखाएं यहाँ पे होती हैं जिसके केंद्र में क्या होता है, हाई प्रेशर होता है।
तो दोनों में भी क्या होता है, एक से अधिक समदाब रेखाएं होती हैं। और जो निम्न दाब में और केंद्र में क्या होता है, लो प्रेशर होता है, जो हाई प्रेशर वाले हैं वो आपका हाई होता है। तो इसमें आपका देखिए एक दो तीन तीनों सही है, तो इसमें आपका डी ऑप्शन हो जाएगा ट्वेंटी एट में। ट्वेंटी नाइन में देख लीजिए, इसमें देखिए दिया है कि विषुवत रेखीय निम्न वायुदाब पेटी और ध्रुवीय उच्च वायुदाब पेटी। अब देखिए उत्तरी और दक्षिणी दोनों गोलार्ध में, तो ये क्या होती हैं, ताप जनित पेटियां हैं ट्वेंटी नाइन में। ठीक, तो आपका जो इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट और पोलर हाई प्रेशर बेल्ट, ये दोनों क्या हैं, थर्मली इंक्लूडेड है, यानी तापजन्य जो पेटियां आपसे पूछी जाती हैं कि तापजनित पेटी कौन सी है, तो आपका विषुवत रेखीय लो प्रेशर बेल्ट एलपी और हाई प्रेशर बेल्ट जो है ये कौन सी है, ध्रुवीय उच्च दाब, ठीक है, PHP high pressure belt, ये दोनों तापजनित राइट है। और नेक्स्ट देखिए, उपोष्ण उच्च वायुदाब पेटी उत्तरी और दक्षिणी वाली, ठीक है, कह रहा है कि और उपध्रुवीय निम्न वायुदाब पेटी, ये गतिजनित पेटियां नहीं है, ठीक है, ये दोनों क्या है, गतिजनित पेटियां नहीं है, तो ये क्या है, ये गतिजनित पेटियां हैं। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, जो गतिजन्य पेटियां हैं, तापजनित तो आपने देख लिया, गतिजन्य में आपका जो उपोष्ण उच्च वायुदाब नॉर्थ और साउथ दोनों मिला के, और उपध्रुवीय निम्न वायुदाब, ठीक है, सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट, ये क्या है, गतिजन्य है, तो यहाँ पे नहीं दिया तो इसलिए गलत हो जाएगा। आगे देखिए, वायुदाब की जो पेटियां ये अस्थायी नहीं होती, सूर्य की किरणों के विस्थापन के साथ ये पेटियां क्या होती हैं, उत्तरी या दक्षिणी गोलार्ध में विस्थापित होती रहती हैं। उत्तरी गोलार्ध में शीत ऋतु में ये पट्टियां क्या होती हैं, दक्षिण की ओर, और ग्रीष्म ऋतु में ये क्या होती हैं, जो वायुदाब की पट्टियां होती हैं ये उत्तर की ओर खिसक जाती है, तो ये भी ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे एक और तीन राइट हो जाएंगे, दो वाला आपका क्या है, रॉन्ग है। चलिए थर्टी नंबर देखिए, पवनों की दिशा और वेग को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं। तो यहाँ पे देखिए दिया है पहला तीस नंबर में, भूतल पर दो धरातली विषमताओं के कारण घर्षण पैदा होता है जो पवन के वेग को प्रभावित करता है, तो राइट हो जाएगा। जबकि पृथ्वी के घूर्णन द्वारा जो लगने वाला बल है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, कोरियालिस फोर्स कहते हैं, ये पवन की दिशा को प्रभावित करता है। ठीक, तो धरातली वेग जो है क्या होगा, ये किससे प्रभावित होगा, घर्षण के द्वारा इनका वेग हो गया, और जो दिशा होगी कैसी, कोरियालिस फोर्स यानी पृथ्वी के घूर्णन के कारण, तो ये राइट हो गया। दूसरा देखिए, जहाँ समदाब रेखाएं पास पास होती है वहाँ दाब प्रवणता क्या होता है, अधिक होता है, और समदाब रेखाएं जहाँ दूर होती है वहाँ दाब प्रवणता क्या होता है, कम होता है। तो ये आपका राइट है। तीसरा देखिए, जितनी दाब प्रवणता अधिक होगी पवनों का वेग उतना ही कम होगा।
तो तीस नंबर का जो प्रश्न है, कह रहा है कि जितनी दाब प्रवणता अधिक होगी, पवनों का वेग उतना कम होगा तो ये रॉन्ग हो जाएगा। दाब प्रवणता जहाँ पे ज़्यादा होगी, पवनों का वेग यानी पवन का जो वेग होगा वो उतना ही ज़्यादा होगा। तो कम का जो यहाँ पे दिया गया ये आपका गलत हो जाएगा। तीन नंबर। चौथा देखिए दिया है कि विषुवत वृत्त पर कोरियालिस फोर्स का मान क्या होता है? ज़ीरो होता है, ठीक है। इसीलिए आप देखिए विषुवत रेखा के जो डोलड्रम वाला इलाका है वहाँ पे चक्रवात नहीं आते हैं, ठीक। क्यों शून्य होता है? और पवने समदाब रेखाओं के समकोण पर यहाँ पे बहती हैं, इसलिए क्या होता है कि लो प्रेशर क्षेत्र और अधिक गहन होने के बजाय यहाँ पे क्या होता है, ये पूरित हो जाता है। और यही कारण है कि विषुवत वृत्त के निकट उष्णकटिबंधीय चक्रवात नहीं बनते हैं, क्योंकि जब यहाँ पे आपका देखिए कोरियालिस फोर्स शून्य हो जाएगा, जो हवाएं यहाँ पे आएंगी, यहाँ पे लो प्रेशर जनरेट होगा और ये ऊपर उड़ जाती हैं सब, ठीक। तो यहाँ पे आपका जो हो जाएगा तीन नंबर गलत है, यानी एक दो और चार सही है, तो सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। इकतीस नंबर देख लीजिए, इसमें दिया है कि निम्न दाब क्षेत्र के चारों तरफ पवनों का परिसंचरण परिक्रमण चक्रवाती परिसंचरण कहलाता है। थर्टी वन में निम्न दाब क्षेत्र के चारों ओर लो प्रेशर है, इसके चारों ओर जो चक्रवातों का परिक्रमण होगा तो ये क्या हो जाएगा, ये आपका साइक्लोनिक सर्कुलेशन कहा जाता है। इसके अलावा जो हाई प्रेशर बेल्ट है इसके चारों तरफ क्या होगा, तो आप जानते हैं कि जो एंटी क्लॉक या एंटी साइक्लोन होता है उसके सेंटर में कैसा प्रेशर होता है, हाई प्रेशर। और जो लो यानी जो साइक्लोन होता है उसमें क्या होता है, लो प्रेशर बेल्ट होता है, यानी उसके सेंटर में लो प्रेशर यानी निम्न वायुदाब होता है। तो ये पहला तो राइट हो गया। दूसरा देखिए, प्रायः निम्न दाब क्षेत्र पर वायु अपसरित होंगी और ऊपर उठेंगी। भाई लो प्रेशर है तो यहाँ पे क्या होगा, वायु अपसरित होंगी, और अपसरित का मतलब क्या हो, generally over low pressure area the air will be diverge and rise. तो डाइवर्ज नहीं बल्कि क्या होगी, कन्वर्ज होंगी। लो प्रेशर है तो फैलेंगी नहीं भाई, अपसरित नहीं होंगी, बल्कि क्या होगी, अभिसरित होंगी। ये जनरली आप जानते हैं कि जो हवाएं चलती हैं हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ चलेंगी, तो जब लो प्रेशर की तरफ चलेंगी तो ये क्या करेगा, ये कन्वर्जेंट करेगा, अभिसरित करेगा, अपसरित नहीं, डाइवर्जेंट नहीं करेगा। तो रॉन्ग हो गया ये, ठीक है। ऊपर तो उठेंगे। तीसरा देखिए, उच्च दाब वाले क्षेत्रों में वायु का अवतलन होगा और धरातल पर ये अपसरित होंगी, ये राइट है। जो हाई प्रेशर बेल्ट होगा यहाँ पे क्या होगा, इनका अवतलन होगा और धरातल पर ये डाइवर्जेंट कर जाएंगी, यानी फैल जाएंगी, ठीक है, ये सही है। फोर्थ देखिए, अभिसरण के अतिरिक्त वायु भ्रमिल रूप में यानी apart हम convergence some eddies convection current orographic uplift and uplift along front cause the rising of air. तो यानी कि कह रहा है कि जो अतिरिक्त वायु होती है अभिसरण के बाद, ये संबंध धाराओं में पर्वतों के साथ साथ और वाताग्र के सहारे क्या होती है, ऊपर उठती है। और यही क्या होती है, बादल बनाती है और यही क्या करती है, वर्षा भी करती है, राइट है। ठीक है, नेक्स्ट आ जाइए फिफ्थ नंबर पे कि जब समदाब रेखाएँ सीधी हों, समदाब रेखा सीधी हो गई, घर्षण का प्रभाव नहीं है, घर्षण कुछ काम नहीं कर रहा है, दाब प्रवणता बल कोरियालिस बल से संतुलित हो जाता है। तब क्या होता है, जब घर्षण कम हो, ठीक है, समदाब रेखाएँ सीधी हो, तो इसका मतलब यहाँ पे ये हो गया कि जो प्रेशर ग्रेडियंट है यानी कि दाब प्रवणता है वो क्या होगी, कोरियालिस बल के साथ संतुलित हो गई। और इसके फलस्वरूप पवनें क्या होती हैं, समदाब रेखाओं के समांतर बहती हैं और ये पवनें क्या होती हैं, जियोस्ट्रॉफिक विंड कहते हैं इसको। अभी देखिए जियोस्ट्रॉफिक विंड से संबंधित आपका यूजीसी में क्वेश्चन आया दिसंबर 2023 वाले में। तो जियोस्ट्रॉफिक जो विंड हो गई, ठीक है, वो क्या हो गई, वो यहाँ से आप क्लियर कर लेंगे। तो इसमें जो दो नंबर रंग है तो हो जाएगा एक, तीन और चार, पाँच। चलिए थर्टी टू में भूमंडलीय पवनों का, ठीक है, कह रहा है the pattern of planetary wind, planetary wind, यानी कि जो भूमंडलीय पवनें हैं इनके ये किन बातों पे निर्भर करती हैं। थर्टी टू कह रहा है वायुमंडलीय ताप में देशांतरी भिन्नता होती है। तो जो आपका प्लेनेटरी विंड होती है, क्या इसमें वायुमंडलीय ताप में देशांतरी भिन्नता पाई जाएगी? कह रहा है कि वायुमंडलीय ताप में देशांतरी भिन्नता और वायुदाब पट्टियों की उपस्थिति, तो ये आपका राइट है। ये देखिए वायुमंडलीय ताप में देशांतरी भिन्नता नहीं बल्कि दाब में होगा। थर्टी टू में, ठीक है, longitudinal variation of atmosphere heating, तो ये आपका जो है रंग होगा पहला वाला। दूसरा देखिए वायुमंडलीय पट्टियों की उपस्थिति, तो भूमंडलीय जो पवनें हैं ये किस बात पर निर्भर करती हैं कि जो इमरजेंस ऑफ प्रेशर बेल्ट है वो भी यहाँ पे हो। वायुदाब पट्टियों का सौर विकिरण के साथ यानी सौर सोलर रेडिएशन के साथ विस्थापन होता है। इसके अलावा महासागर और महाद्वीपों का वितरण भी इनको प्रभावित करता है। पृथ्वी का घूर्णन भी जो प्लेनेटरी विंड होती है उसको प्रभावित करता है, लेकिन जो वायुमंडलीय ताप में देशांतरी भिन्नता जो है ये प्लेनेटरी विंड को प्रभावित नहीं करता, बल्कि देशांतरी नहीं अक्षांशीय होता तब ये प्रभावित करता, तो देशांतरी कोई प्रभाव नहीं होता है, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा। पहला रंग हो जाएगा, तो इसमें दो, तीन, चार और पाँच, ये ऑप्शन हो गया थर्टी टू में। चलिए थर्टी थ्री देखिए, इसमें दिया है कि मध्य प्रशांत महासागर की गर्म जलधाराएं दक्षिणी अमेरिका के तट की ओर प्रवाहित होती हैं और पेरू की जो ठंडी जलधाराएं हैं इनका स्थान ले लेती हैं और पेरू के तट पर इन गर्म जल गर्म जलधाराओं की उपस्थिति क्या होती है, एल नीनो कहलाती है। तो एल नीनो की उत्पत्ति से संबंधित एक ही लाइन में आप समझ लीजिए। थर्टी थ्री है तो पहला राइट हो जाएगा। जो मध्य प्रशांत महासागर की, तो इसको आप जो है यहाँ से समझिएगा, ठीक है। ये आपका पेरू है, चिली पेरू वाला, ठीक है। यहाँ पे आप समझिए, कह रहा है कि मध्य प्रशांत महासागर की गर्म जलधारा। अब ये आपका मध्य प्रशांत की जो गर्म जलधारा, ठीक है, दक्षिणी अमेरिका के तट की ओर प्रवाहित होती है। यहाँ पे आपकी आई पेरू के पास, यहाँ पे आपकी क्या आ रही, ठंडी जलधारा आई, ठीक है। जब इसका प्लेस जो है ये वाली जलधारा ले ले तो पेरू के तट पर इन गर्म जलधाराओं की उपस्थिति को हम लोग क्या बोलते हैं, एल नीनो कहते हैं, ठीक है। एल नीनो की घटना मध्य प्रशांत महासागर और ऑस्ट्रेलिया के वायुदाब परिवर्तन से इसका गहरा संबंध होता है, राइट है। और इसका हिंद महासागर में भी संबंध इसका देखा जाता है। तीसरा देखिए, प्रशांत महासागर पर वायुदाब में यह परिवर्तन दक्षिणी दोलन कहलाता है। तो जो ये परिवर्तन होता है इसी को हम लोग सदर्न ऑसिलेशन के नाम से जानते हैं। उन दोनों यानी कि दक्षिणी दोलन और एल नीनी, एल नीनो, ये दो संयुक्त घटना को हम लोग एंसो कहते हैं, ठीक है, एंसो के नाम से जाना जाता है। एल नीनो, एंसो में क्या हो गया, ई एन से एल नीनो हो गया और एस से सदर्न ऑसिलेशन हो गया, ठीक है। और नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, उत्तरी अमेरिका, इससे उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी तट पर भारी वर्षा होती है। इससे क्या होता है, उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी तट पर भारी वर्षा और ऑस्ट्रेलिया भारत में कभी-कभी अकालग्रस्त होते हैं तथा चीन में क्या होती है, बाढ़ आ जाती है। तो थर्टी थ्री में जो आपका चीन में कह रहा है कि बाढ़ आ जाती है, उत्तरी अमेरिका नहीं बल्कि इससे दक्षिणी अमेरिका पे प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। फोर्थ नंबर पे इसमें एक, दो और तीन राइट है। नेक्स्ट आ जाइए, यहाँ पे दिया है कि निम्न स्थानों पर विचार करना थर्टी फोर में।
थर्टी फोर में देखिए, थर्टी फोर में जो आपका है दिन में समुद्र से स्थल की ओर दाब प्रवणता उत्पन्न होती है और पवने समुद्र से स्थल की ओर और समुद्र से समीर की ओर प्रवाहित होती है। तो कह रहा है कि दिन में जो समुद्र से स्थल की ओर, ठीक है, और पवने क्या है, समुद्र से स्थल की ओर, समुद्र से समुद्री समीर के रूप में ये प्रवाहित होती हैं। तो समुद्री समीर क्या हो जाएगा, ये स्थल से जल, और स्थलीय समीर क्या हो जाएगा, जल से, यानी जल से स्थल समुद्री हो जाएगा और स्थलीय स्थल से जल की ओर। तो यही यहाँ पे कह रहा है, तो पहला राइट हो जाएगा। दूसरा देखिए, रात्रि काल में जो स्थलीय भाग है यहाँ से समुद्र की ओर दाब प्रवणता क्या होती है, उत्पन्न होती है, इसकी वजह से पवने स्थल से समुद्र की ओर चलती हैं, तो स्थलीय समीर हो गई, ठीक है, ये दोनों यहीं से हो गया। तीसरा देखिए, दिन के दौरान पर्वतीय प्रदेशों में ढाल क्या होते हैं, गर्म हो जाते हैं और वायु ढाल के साथ साथ ऊपर उठती है, और इस स्थान को जो है दिन के दौरान जो है पर्वतीय ढालों में क्या होता है कि पर्वतीय प्रदेशों में ढाल जो है गर्म हो जाते हैं और वायु ढाल के साथ साथ ऊपर उठती है। इस स्थान को भरने के लिए क्या होती है, वायु घाटी से बहती है, और ये जो घाटी से वायु बहेगी, चूँकि गर्म हो जाएगा तो ऊपर उठ जाएगी, तो लो प्रेशर हो जाएगा और यहाँ पे वायु प्रवाहित होगी। जब वायु प्रवाहित होगी तो क्या होगा, ये इसे हम लोग घाटी समीर कहेंगे, ठीक है। फोर्थ नंबर देखिए, ये भी राइट हो जाएगा। फोर्थ नंबर देखिए, रात्रि के समय पर्वतीय ढाल क्या होते हैं, ठंडे हो जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे पार्थिव विकिरण पूरा एमिशन उसका हो जाता है। और क्या होता है, सघन वायु घाटी, जो सघन वायु है घाटी में क्या होती है, नीचे उतरती है। जब ठंडा हो जाएगा तो ये भारी हो जाएगी, भारी होकर नीचे उतरेगी तो पर्वतीय ढालों का अनुसरण करेगी, इसे हम लोग पर्वतीय पवने कहेंगे, राइट हो गया। उच्च पठारों और हिम क्षेत्रों से घाटी में बहने वाली जो ठंडी वायु है इसको अवरोही पवन कहते हैं। तो ऊँचे जो पठार हो गए और हिम क्षेत्र जो हो गया, ठीक है, यहाँ से घाटी में जो बहेंगी वायु से हम लोग क्या बोलेंगे, कैटाबेटिक विंड बोलेंगे, अवरोही पवने बोलेंगे। और देखिए यूजीसी में इस तरह से प्रश्न आपसे पूछे गए हैं, तो इसमें देखिए ये आपका राइट हो जाएगा, इसमें सभी प्रश्न आपके सही हैं, तो डी ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट आ जाइए, अब देखिए यहाँ पे थर्टी फाइव से लेके फिफ्टी तक हम लोग अलग वीडियो में देख लेंगे और अभी तक यहाँ तक ही देखेंगे। चलिए ये आपका लगभग डेढ़ घंटे का हो गया है, इसको आप एक बार रिवाइज कर लीजिएगा जो लोग देखने जा रहे हो, सॉरी एग्जाम देने जा रहे हो। और जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें हम लोग ट्वेल्थ क्लास का कर लेंगे, ट्वेल्थ क्लास का प्लस जो है ये थर्टी फाइव के बाद जो लगभग पंद्रह से सत्रह प्रश्न अभी इसमें बचे हुए हैं उसको उसी के साथ हम करा देंगे, ठीक है, वो आज ही हो जाएगा। इसमें इतना ही। Thanks for watching.